Longitudinal wave always propagate in the form of compressions and rarefactions. Vibrating object से ही Sound प्रोड्यूस होता है और वाइब्रेशन के लिए जो एनर्जी रिक्वायर्ड है वो किसी ना किसी एक्सटर्नल सोर्स से पता चलती है। स्पीड पता है बेटा, टाइम पता है, तो क्या हम लोग डिस्टेंस निकाल सकते हैं, क्या हम लोग समुद्र की गहराई निकाल सकते हैं? इस कॉन्सेप्ट का यूज करके हम लोग किसी भी समुद्र की गहराई का अंदाजा लगा लेते हैं। सीनियर क्लासेस में जब आप आएंगे तो आप पढ़ेंगे कि वाटर में जो रिपल्स फॉर्म हो रही हैं वो ट्रांसवर्स और लॉन्गिट्यूडनल दोनों का मिक्सचर है। Hey guys, welcome to Physics Wallah. This is Shailendra Pandey, your physics educator. मेरे प्यारे बच्चों, आज के सेशन में हम लोग क्लास नाइन्थ के लास्ट चैप्टर Sound का डिटेल्ड वन शॉट लेक्चर करने वाले हैं। यानी आज के इस सेशन में मैं आपको पूरा का पूरा sound chapter पढ़ाऊंगा। इसके पहले मैंने नाइन्थ के आपको चार चैप्टर्स फुल ऑन डिटेल में, एकदम डेप्थ में एक एक चीज मैंने आपको पढ़ाई है। और यहां पर हम लोग अपने लास्ट लेक्चर की तरफ आ गए हैं, यानी कि लास्ट चैप्टर की तरफ आ गए हैं। सभी लोग कमेंट करके जरूर बताइएगा कि प्रीवियस जो लेक्चर्स आप लोगों ने देखे उससे आप लोगों की तैयारी कैसी चल रही है। और आइए अपने आज के Sound वाले चैप्टर का detailed one shot lecture start करते हैं। तो सर आज क्या करने वाले हैं? आज हम लोग करेंगे Sound का डिटेल्ड वन शॉट लेक्चर, यानी हर एक चीज। ये जो चैप्टर है बेटा Sound, ये ऐसा चैप्टर है जो जिसके थ्रू आप लोग वेव्स के बारे में समझते हैं। और वेव्स क्लास इलेवेंथ का एक बहुत ही इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट होता है जिसकी शुरुआत आज आपके साथ नाइन्थ से किया जा रहा है। तो नाइन्थ में अगर आप लोग इस कॉन्सेप्ट को बहुत प्यारे तरीके से अगर समझ लेंगे तो जब आप क्लास इलेवेंथ में आएंगे वहां पर आप वेव्स पढ़ेंगे, सिंपल हार्मोनिक मोशन पढ़ेंगे, ये दोनों ही चैप्टर्स में आपको बहुत ज्यादा हेल्प मिलेगी। उसके साथ ही साथ जब आप लोग क्लास ट्वेल्थ में आएंगे और इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स पढ़ रहे होंगे तो वहां भी ये चैप्टर आपकी बहुत ज्यादा हेल्प कर रहा होगा। इसका मतलब ये बहुत ही प्यारा चैप्टर है और आगे के पॉइंट ऑफ व्यू से, जेईई नीट के पॉइंट ऑफ व्यू से ये बहुत ही इंपॉर्टेंट चैप्टर है जो कि आप सभी की बहुत ज्यादा हेल्प करने वाला है। तो सर आखिर ये Sound होता क्या है सर? बेटा जो इस समय आप सुन पा रहे हो, जो आपके कान इस समय फील कर पा रहे हैं, उसी सेंसेशन ऑफ हियरिंग को हम लोग Sound कहते हैं। Sound एनर्जी का एक फॉर्म होता है जो कि हमेशा एक जगह से दूसरी जगह प्रोपगेट कर रहा है अगर मीडियम के पार्टिकल्स वाइब्रेट कर रहे हों। यानी Sound की स्टार्टिंग हमेशा किसी भी चीज के वाइब्रेशन से होती है। सर ये वाइब्रेशन क्या होता है? कोई भी पार्टिकल मान लो यहां पर था, ठीक है, और वो ऐसे ऐसे करने लगे अपनी ही जगह पर, या पार्टिकल यहां पर ऐसे ऐसे करने लग जाए, यानी अपनी किसी एक फिक्स पोजीशन के अबाउट अगर कोई particle to and fro move करने लग जाए तो बेटा इसको वाइब्रेशन कहा जाता है। तो Sound का जनरेशन हमेशा किसी न किसी ऑब्जेक्ट के वाइब्रेशन की वजह से हो रहा होता है। तो सर Sound क्या है? Sensation felt by our ears is called sound, ये पहला डेफिनेशन।
Sound is a form of energy. Sound is that form of energy which enables us to hear. हम लोग कोई चीज सुन पा रहे हैं तो वो सिर्फ और सिर्फ Sound की वजह से। ये लेक्चर, ये मेरी आवाज अगर आप सुन पा रहे हो तो Sound की वजह से। कोई भी टेलीफोन आपका बजता है, मोबाइल आपका रिंग करता है, आप यूट्यूब पर गाने देख लेते हैं, है ना, या फिर कोई भी मिक्सर है, ग्राइंडर है, कोई भी मोटर है, कार है, फेरारी की आवाज है, तो भाई साहब ये सब का सब क्या है? Sound है। Sound से हम लोग पूरी तरीके से घिरे हुए हैं। अपनी डेली लाइफ में हम लोग रोज हजारों तरह के साउंड्स को बेटा सुन रहे होते हैं। ठीक है, Sound क्या है? Sound एक तरीके का Wave है। सर ये Wave क्या होता है? Wave is a type of disturbance created in a medium. किसी भी शांत मीडियम में हम लोग जो भी डिस्टर्बेंस क्रिएट कर देते हैं मेरे प्यारे बच्चों, उसी डिस्टर्बेंस को हम लोग Wave का नाम देते हैं। तो what is wave? Wave is vibratory disturbance created in a medium. Vibratory disturbance का मतलब है कि अगर किसी भी मीडियम में Wave आप क्रिएट करोगे तो मीडियम के जो पार्टिकल्स हैं वो डिस्टर्ब हो जाएंगे, मीडियम के जो पार्टिकल्स हैं वो वाइब्रेट कर रहे होंगे। सर थोड़ा वाइब्रेशन का फील दिला दीजिए। आ जाओ मैं आपको वाइब्रेशन का फील दिलाता हूं, लेकिन पहले पूरी लाइन पढ़ लो। Wave is a vibratory disturbance in a medium which carries energy from one point to another without there being a direct contact between the two points. यानी कि एनर्जी यहां से यहां तक जाएगी, एनर्जी यहां से आपके कानों तक जा रही है, ठीक है, लेकिन पार्टिकल यहां का आपके घर के पास, आपके कान के पास तक नहीं गया है। ठीक है, एनर्जी यहां से वहां जा रही है लेकिन पार्टिकल्स अपनी ही जगह पर हैं। तो सर थोड़ा पार्टिकल्स का वाइब्रेशन समझाइए सर, थोड़ा सा फील आ जाएगा। तो मेरे प्यारे बच्चों सभी लोग एक एक करके ध्यान से देखना, हर एक चीज तुमको मैं दिखाता हूं। सबसे पहली बात क्या है, वेव्स के अगर मैं बेसिक तुम्हें बताऊं तो Wave क्या था? Wave एक पीरियोडिक डिस्टर्बेंस है that transfers energy. Wave एक डिस्टर्बेंस है मीडियम में जो तुम क्रिएट कर रहे हो, और Wave हमेशा क्या करता है? एनर्जी को ट्रांसफर करता है। सर ये मीडियम क्या होता है? मीडियम वो है बेटा जिसके थ्रू Wave ट्रेवल कर रहा है। मीडियम सॉलिड हो सकता है, लिक्विड हो सकता है, गैस हो सकता है, यानी एयर भी मीडियम है, वाटर भी मीडियम है और आयरन भी आपका मीडियम होता है। ठीक है, वेव्स के अभी हम लोग पढ़ेंगे, दो टाइप है, मैकेनिकल वेव्स और non mechanical waves. Non mechanical waves को ही इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स भी कहा जाता है। मैकेनिकल वेव्स बेटा वो होती हैं जिनको प्रोपगेट करने के लिए, जिनको ट्रेवल करने के लिए, आगे बढ़ने के लिए मीडियम की रिक्वायरमेंट होती है। जैसे हमारा Sound जो है वो एक मैकेनिकल Wave है क्योंकि उसको मीडियम का रिक्वायरमेंट है। दूसरी वेव्स है इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स, जिनको मीडियम का कोई रिक्वायरमेंट बेटा नहीं होता है, जो वैक्यूम में भी ट्रेवल कर सकती है।
जैसे लाइट, लाइट वैक्यूम में ट्रेवल कर सकता है, लेकिन Sound जो है वो वैक्यूम में ट्रेवल नहीं कर सकता। यही कारण है आप अर्थ पर बोल रहे हो, मैं सुन पा रहा हूं, क्योंकि अर्थ पर मीडियम है, अर्थ में एयर है, यहां एटमॉस्फेयर है, इसीलिए हम लोग एक दूसरे की बात को सुन पा रहे हैं। लेकिन अगर हम लोग मून पर चले जाएं और वहां पर जाने के बाद मैं कुछ बोल रहा हूं या आप कुछ बोल रहे हैं, तो ये मुंह तो हिलता हुआ दिखाई पड़ेगा, लेकिन आवाज हमें सुनाई नहीं पड़ेगी, क्योंकि मून पर बेटा एटमॉस्फेयर नहीं होता है। ठीक है, अब बात आई sir what, uh, what is vibration sir. ये जो सर वाइब्रेशन वर्ड आपने यूज किया, ऑसिलेशन जो यूज किया सर, वो क्या चीज होती है? तो आप देखो किसी एक पार्टिकल को देखो, ये पार्टिकल किसी एक इस पॉइंट के अबाउट ऊपर नीचे ऊपर नीचे ऊपर नीचे मूव कर रहा है। तो ये जो मोशन होता है इसी को आप वाइब्रेशन कह सकते हो, इसी को आप ऑसिलेटरी मोशन कह सकते हो, इसी को आप आगे इलेवेंथ क्लास में आप नाम देंगे this is harmonic motion. ठीक है, it is harmonic motion, और इसी को सिंपल हार्मोनिक मोशन कहा जाता है। इलेवेंथ में जब आप आएंगे तब आपको पता चलेगा कि सर इसको मैं सिंपल हार्मोनिक मोशन क्यों बोल रहा हूं, इसको कॉम्प्लेक्स हार्मोनिक मोशन क्यों नहीं बोला जा रहा है। ठीक है, फिलहाल आप सिंपल समझ सकते हो कि harmonic motion, oscillatory motion, vibratory motion जो है वो कुछ इस तरीके का होता है, पार्टिकल इस तरीके से मूव कर रहे होते हैं। ठीक है, तो बेटा इसी को हम लोग क्या बोल रहे होंगे, this is known as your vibration. यही है वाइब्रेशन, यानी कि जब भी, भी Wave किसी मीडियम में प्रोपगेट करती है, Wave जैसे मान लो यहां पर ये ब्लू वाले जितने हैं ना, ये ढेर सारे मीडियम के क्या है, पार्टिकल्स हैं, मीडियम में ढेर सारे पार्टिकल्स हैं। अब आप ध्यान से देखो, अगर कोई Wave, मान लो मैं Wave हूं, ठीक है, अगर Wave प्रोपगेट हो रही है तो सारे पार्टिकल्स को आप चेक करो, पार्टिकल अपनी ही जगह पर देखो, इस पार्टिकल को देखो अपनी ही जगह पर ऐसे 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 कर रहा है, ठीक है, ऐसे ऐसे कर रहा है, ये भी अपनी जगह पर ऐसे ऐसे कर रहा है, ये भी अपनी जगह पर ऐसे ऐसे कर रहा है, सारे पार्टिकल देखो अपनी जगह पर ऐसे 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 कर रहे हैं। लेकिन देखो एक फॉर्म क्रिएट हो रहा है, देखो एक फॉर्म क्रिएट हो रहा है, आपको भी फील हो रहा होगा कि यहां से कोई चीज आगे जा रही है। तो ये जो डिस्टर्बेंस जो आगे की तरफ मूव कर रहा है, उसी डिस्टर्बेंस का नाम मेरे प्यारे लाल बाल गोपाल क्या होता है, वेव्स होता है, राइट। यही क्या है बेटा, वेव्स होती हैं। बिल्कुल इसी तरीके से देखो इस तरीके की भी वेव्स क्रिएट की जा सकती हैं। यहां पर देखो क्या है, रस्सी को यानी कि जो स्प्रिंग है हमारी, स्प्रिंग को हम ऐसे ऐसे खींच रहे हैं, ऐसे ऐसे खींच रहे हैं, देखो ऐसे ऐसे खींच रहे हैं। स्प्रिंग को अगर आप इस तरीके से मूव कर रहे होगे तो आप चेक कर लो इस तरीके से पार्टिकल्स का मोशन हो सकता है। तो पार्टिकल्स जो होते हैं किसी मीडियम के, वो बेटा दो तरीके से वाइब्रेशन कर सकते हैं। पार्टिकल्स जो है मीडियम के वो अपनी जगह पर ऐसे ऐसे मूव कर सकते हैं, ठीक है, वो ऐसे ऐसे मूव कर सकते हैं, और वही पार्टिकल्स अपनी ही जगह पर ऐसे ऐसे भी मूव कर सकते हैं। यानी पार्टिकल्स का दो तरह का मोशन हो सकता है। अगर आप लोग ध्यान से यहां पर समझ रहे हो तो देखो डिस्टर्बेंस आगे की तरफ बढ़ रहा है, बट पार्टिकल उसके परपेंडिकुलर डायरेक्शन में वाइब्रेट कर रहा है, up and down up and down, इस तरीके का मोशन हो रहा है। ऐसी वेव्स को।
Transverse Wave कहा जाता है। ऐसी वेव्स को मेरे प्यारे बच्चों Transverse Wave कहा जाता है, ठीक है। लेकिन अगर इसको ऑब्जर्व किया जाए तो यहां पर देखो वेव आगे की तरफ बढ़ रही है बट पार्टिकल एक्स डायरेक्शन में ही वाइब्रेट कर रहा है। तो इस तरह की वेव्स जिसमें वेव की डायरेक्शन में पार्टिकल भी वाइब्रेट कर रहा हो, ऐसी वेव को Longitudinal Wave का नाम दिया जाता है। तो वेव के कितने टाइप हो गए बेटा? दो, Transverse Wave और Longitudinal Wave on the basis of motion of particles, right. तो I think अब आप लोगों को एक बात जरूर समझ में आई होगी कि सर ये वाइब्रेटरी डिस्टर्बेंस का सर आखिर मतलब क्या है, राइट। मैं एनिमेशन के साथ आपको दिखा रहा हूं ताकि आपको एकदम फील आ जाए। Which carry energy, तो एक पॉइंट ध्यान रखना कि वेव हमेशा अपने साथ एनर्जी कैरी करती है और एनर्जी एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट तक चला जाएगा, लेकिन मीडियम का पार्टिकल अपनी जगह छोड़ के वहां तक जाने वाला नहीं है। तो आपने भी अभी पीछे देखा था कि भाई वेव आगे की तरफ बढ़ गई है, डिस्टर्बेंस आगे की तरफ मूव कर गया है, लेकिन पार्टिकल ने अपनी जगह नहीं छोड़ी है। पार्टिकल अपनी ही जगह पर up and down, up and down, up and down move कर रहा है, वाइब्रेट कर रहा है, लेकिन अपनी जगह छोड़कर मेरे प्यारे बच्चों पार्टिकल नहीं जा रहा है। यही कारण है on the basis of motion of particles we have two types of waves, that is transverse wave and longitudinal wave. तो हम लोग यहां लिख सकते हैं it is on basis of, on basis of motion of particles, particles के मोशन के बेसिस पर, पार्टिकल्स के मोशन के बेसिस पर वेव्स के बेटा दो टाइप होते हैं, Transverse Wave और Longitudinal Wave. देखो Longitudinal Wave में क्या होगा, वेव अगर एक्स डायरेक्शन में जा रही है और मीडियम के जो पार्टिकल्स हैं वो भी एक्स डायरेक्शन में वाइब्रेट कर रहे हैं, यानी यहां का जो पार्टिकल है वो इधर जाएगा फिर वापस वो इधर की तरफ आएगा, ऐसे ऐसे कर रहा होगा। तो ये जो कैटेगरी है वो Longitudinal Wave है। जिस डायरेक्शन में वेव जाए मीडियम के पार्टिकल्स भी उसी डायरेक्शन में अगर वाइब्रेट कर रहे हैं तो वो जो वेव है बेटा वो हमारी Longitudinal Wave कहलाती है। लेकिन अगर मान लो वेव जा रही हो एक्स डायरेक्शन में, इस तरीके से देखो वेव जा रही हो एक्स डायरेक्शन में और मीडियम के जो पार्टिकल्स हैं वो एक्स डायरेक्शन के परपेंडिकुलर डायरेक्शन में मूव कर रहे हो, यानी अप एंड डाउन इस तरीके से मूव कर रहे हो। वेव एक्स में जा रहा है तो पार्टिकल वाई डायरेक्शन में वाइब्रेट कर रहा है, यानी उसके परपेंडिकुलर है ना, तो ऐसी जो वेव होती है उसको Transverse Wave का नाम दिया जाता है। क्लियर? इसके अलावा बेटा हम लोग और भी एक पॉइंट लिख सकते हैं, that is what, on the basis of medium, on the basis of medium, मीडियम के बेसिस पर अगर देखा जाए तो Wave के फिर से दो टाइप्स होते हैं। सबसे पहला बेटा Wave का टाइप है मैकेनिकल वेव्स। सबसे पहला टाइप Wave का क्या है भाई साहब? Mechanical waves. Mechanical waves वो होती हैं जिनको मूव करने के लिए मीडियम का रिक्वायरमेंट होता है। That means medium is required, medium is required. ऐसी वेव्स जिनको ट्रैवल करने के लिए, जिनको प्रोपगेट करने के लिए मीडियम की रिक्वायरमेंट होती है, उनको मैकेनिकल वेव्स कहा जाता है। और एग्जाम्पल अगर मैं आपको मैकेनिकल वेव्स का बताऊं तो सबसे बढ़िया एग्जाम्पल आप कह सकते हैं Sound. Sound जो चैप्टर हम लोग पढ़ रहे हैं वो कैसी Wave है? मैकेनिकल Wave, यानी कि Sound को ट्रेवल करने के लिए मीडियम का रिक्वायरमेंट है, इसीलिए Sound जो है सॉलिड लिक्विड गैस किसी भी मीडियम में प्रोपगेट कर सकता है। लेकिन अगर मैं दूसरे कैटेगरी की बात करूं तो दूसरी कैटेगरी है बेटा non mechanical waves. Non mechanical waves, non mechanical waves को ही हम लोग इलेक्ट्रोमैग्नेटिक Wave भी कह सकते हैं। ठीक है, नॉन मैकेनिकल वेव्स जो है आपकी, इन्हीं को इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स भी कहा जा सकता है। एंड इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स या फिर नॉन मैकेनिकल वेव्स वो होती हैं which do not require, which do not require medium for propagation. In waves को बेटा मीडियम की कोई रिक्वायरमेंट नहीं है प्रोपगेट करने के लिए, फैलने के लिए, आगे बढ़ने के लिए मीडियम का कोई रिक्वायरमेंट इन वेव्स में नहीं होता है। जैसे एग्जांपल अगर मैं तुम्हें बताऊं तो लाइट जो है हमारी वो किस तरह की Wave है? नॉन मैकेनिकल Wave है। तो ध्यान रहे लाइट आपकी नॉन मैकेनिकल है, जबकि Sound जो है वो मैकेनिकल Wave होता है। ठीक है, लाइट के जितने भी कंपोनेंट्स हैं, चाहे वो अल्ट्रा वायलेट लाइट हो, इंफ्रारेड लाइट वेव्स हो, रेडियो वेव्स हो, रेडियो वेव्स भी लाइट वेव्स का एक फॉर्म है, ये बात ध्यान रखना। रेडियो वेव्स जो है वो Sound नहीं है, राइट, Sound अलग चीज है, मैं अभी आगे आपसे डिस्कस इस बारे में करूंगा। ठीक है, तो on the basis of motion of particles बात करेंगे तो दो तरीके की वेव्स हो गई बेटा, ट्रांसवर्स Wave और Longitudinal Wave. लेकिन मीडियम के बेसिस पर बात करोगे तो भी दो तरीके की हो गई, मैकेनिकल वेव्स और non mechanical waves. Non mechanical waves को ही हम लोग इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स भी कहते हैं। लाइट इलेक्ट्रोमैग्नेटिक Wave है जबकि Sound मैकेनिकल Wave है, राइट। और ऐसे ही अगर मैं यहां पर भी आपको एग्जांपल दे दूं ट्रांसवर्स में, तो ट्रांसवर्स Wave का एग्जांपल है बेटा लाइट। लाइट किस तरह की Wave है? ट्रांसवर्स Wave है। तो लाइट ट्रांसवर्स है और साथ-साथ नॉन मैकेनिकल है या इलेक्ट्रोमैग्नेटिक Wave है। तो light is electromagnetic transverse wave.
लाइट कैसी है? इलेक्ट्रोमैग्नेटिक भी है और ट्रांसवर्स भी है, दोनों पॉइंट ध्यान रखना। जबकि Sound जो होता है बेटा वो Longitudinal Wave है और मैकेनिकल Wave है। तो Sound is longitudinal but mechanical wave, दोनों पॉइंट ध्यान रखिएगा, आप लोगों से डायरेक्टली इनडायरेक्टली पूछा जा सकता है। तो अब बात आ गई सर ये Longitudinal Wave क्या होता है। मेरे प्यारे बच्चों मैं आपको यहां पर डिटेल में मैंने आपको एनिमेशन दिखाया भाई साहब, यहां पर पूरी बात मैंने आपको समझाई है कि अगर Wave एक्स डायरेक्शन में जा रहा हो और पार्टिकल्स भी एक्स डायरेक्शन में वाइब्रेट कर रहे हो as shown in this animation, ठीक है, तो ऐसी वेव्स को हम लोग बेटा Longitudinal Waves का नाम देते हैं। ऐसी वेव्स को Longitudinal Wave कहा जाता है। देखो Wave जा रही है एक्स डायरेक्शन में, पार्टिकल्स भी एक्स डायरेक्शन में ही वाइब्रेट कर रहे हैं as shown here, right. So wave in which particles of the medium vibrate back and forth in the same direction in which wave is moving. जिस डायरेक्शन में Wave जा रहा है अगर पार्टिकल्स भी उसी डायरेक्शन में बैक एंड फोर्थ यानी कि टू एंड फ्रो मूव कर रहे हैं, ठीक है, ये लैंग्वेज थोड़ा सा ध्यान में रखना। Vibrate back and forth in the same direction in which wave is moving is called Longitudinal Wave, ठीक है। Longitudinal Wave जो है उसका एग्जांपल मैंने आपको बताया Sound, तो आप यहीं पर एग्जांपल दे सकते हैं कि Sound जो है वो Longitudinal Wave होता है। और मैं आपको बताऊं Sound को हम सॉलिड में, लिक्विड में और गैसेस में तीनों में प्रोपगेट करवा पाते हैं। Sound propagates in solid, liquid as well as gas. जबकि मैं आपको बताऊं Sound की जो स्पीड है बेटा वो सबसे ज्यादा होती है सॉलिड में। Speed of sound in solid is greater than speed of the sound in liquid than speed of the sound in gases. यानी कि Sound की जो स्पीड है वो सबसे ज्यादा कहां होती है? सॉलिड में, उसके बाद लिक्विड में, और सबसे कम Sound की जो स्पीड है बेटा वो कहां पर है? गैसेस में होती है, ठीक है। इस पॉइंट को भी दिमाग में आप रख सकते हो। एग्जाम्पल में आपको बताया गया जैसे स्प्रिंग में कोई जो Wave है, तो अभी मैंने आपको यहां पर दिखाया ये स्प्रिंग ही है, देख लो, इसी स्प्रिंग को स्लिंकी भी कहा जाता है, ठीक है। आजकल बच्चे खेल खिलौने में मंगा लेते हैं ऑनलाइन ऑर्डर करके, ठीक है। इस तरीके का स्प्रिंग जैसा मटेरियल होता है प्लास्टिक टाइप का, और उसको अगर आप ऐसे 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 खींच दो तो वहां भी इस तरीके की वेव्स बेटा क्रिएट हो जाएंगी। तो जितने भी तरह की Sound Wave क्रिएट होती है, चाहे वो सितार वायर हो, गिटार हो, तानपुरा हो, आपका वायलिन हो, जितने भी म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट्स हैं, क्योंकि Sound कैसी Wave है? लॉन्गिट्यूडनल, तो कोई भी म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट जो है उसमें भी वेव्स कौन सी प्रोड्यूस हो रही है बेटा? They are Longitudinal Waves. तो ये बात ध्यान रखिएगा। अब जब भी, भी Longitudinal Waves क्रिएट होंगी तो जरा ध्यान से देखो, यहां पर Longitudinal Waves अगर क्रिएट होंगी तो ये जो मीडियम का पार्टिकल है देखो ये यहां पर देखो पास में आ जाता है, यहां दूर हो जाता है। चेक करो, यहां पास में आएगा, यहां देखो पास हो गया, यहां देखो दूर हो गया, पास हो गया, दूर हो गया, पास हो गया, दूर हो गया। तो जब पार्टिकल्स पास में आ जाते हैं तो वहां पर डेंसिटी बढ़ जाती है, वहां पर प्रेशर बढ़ जाता है। इस रीजन को जहां पार्टिकल्स पास में आ जाए उसको Compression बोलते हैं। ध्यान से देखो, ये देखो Compression, Compression, इसको देखो Compression, Compression, राइट। जब मॉलिक्यूल्स पास में आ जाए तो उसको Compression बोलेंगे हम लोग, और जहां मॉलिक्यूल्स दूर हो जाए उसको Rarefaction नाम दिया जाता है। मैं आपको थोड़ा सा और समझाने की कोशिश करता हूं। ये देखो, ये भी किसी Longitudinal Waves के लिए ही मैं आपको दिखा रहा हूं। देखो, आपको फील हो रहा होगा कि कोई चीज है जो आगे की तरफ बढ़ रही है, जो आगे की तरफ मूव कर रही है, जो आगे की तरफ बेटा बढ़ रही है, वही क्या है, वेव है। वही डिस्टर्बेंस क्या कहलाती है, वेव कहलाती है। मैं वेव की देखो स्पीड बढ़ा रहा हूं, वेव की देखो मैंने स्पीड बढ़ा दी, आपको फील हो रहा होगा, फील हो रहा होगा कोई चीज आगे की तरफ बढ़ रही है। जो आगे बढ़ रहा है वही वेव है, उसी डिस्टर्बेंस को वेव का नाम हम लोग देते हैं। और ये Longitudinal Wave है। अगर आप इंडिविजुअल, अब देखो स्लो मोशन कर रहा हूं, अगर आप इंडिविजुअल किसी एक पार्टिकल को देखो तो इस पार्टिकल का मोशन बेटा देखना, केवल इसका मोशन देखना। ये देखो अभी यहां पर है, इधर जा रहा है, देखो इधर जा रहा है, इधर जा रहा है, इधर जा रहा है, इधर जा रहा है, फिर देखो वापस आ रहा है, वापस आ रहा है। तो वो सिर्फ क्या कर रहा है, इधर जा रहा है, इधर आ रहा है, इधर जा रहा है, इधर आ रहा है, इधर जा रहा है, इधर आ रहा है, सिर्फ एक मोशन कर रहा है वो। जबकि, जबकि आप चेक करो वेव किधर की तरफ जा रही है भाई साहब, आगे की तरफ जा रही है। तो वेव एक डिस्टर्बेंस है, वेव एनर्जी कैरी करती है जो यहां से आगे की तरफ मूव कर रही है, लेकिन पार्टिकल सिर्फ अपनी जगह पर ऐसे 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 कर रहा है मेरे प्यारे बच्चों, राइट। जब पार्टिकल्स देखो जहां पर पार्टिकल्स पास में हो जाए, देखो यहां पास में है पार्टिकल्स, तो जब पार्टिकल्स पास में हो जाए उनको Compression नाम दिया जाता है। जब वही पार्टिकल्स दूर दूर हो जाए तो उनको Rarefaction नाम दिया जाता है। तो ये जो खाली जगह दिख रही है वो Rarefaction है, जहां पार्टिकल पास पास तुम्हें दिख रहे हैं वो Compression कहलाता है। तो जब पार्टिकल्स पास पास आएंगे आप चेक कर लो वॉल्यूम भी बहुत कम हो जाएगा, जबकि जो खाली वाला रीजन है चेक करो उसका वॉल्यूम काफी ज्यादा है। ठीक है, वॉल्यूम जब ज्यादा हो जाता है बेटा तो उसका इफेक्ट डेंसिटी के ऊपर भी पड़ जाता है। ठीक है, इसीलिए मैं बोल रहा हूं कि जब बात Compression की होगी तो वहां पर वॉल्यूम कम होगा, लेकिन वहां पर डेंसिटी ज्यादा होगी, वहां पर प्रेशर भी ज्यादा होगा। तो हर Compression वाले रीजन में वॉल्यूम मिनिमम होगा, ठीक है, वॉल्यूम मिनिमम होगा, बट डेंसिटी, डेंसिटी को मैं रो से डिनोट करता हूं बेटा, डेंसिटी वहां पर मैक्सिमम हो जाएगी और वहां पर भाई साहब प्रेशर भी मैक्सिमम हो जाएगा। ठीक है, तो हर Compression वाले रीजन में जहां पर मॉलिक्यूल्स पास पास आ जाएंगे, क्योंकि मॉलिक्यूल ऐसे ऐसे मूव कर रहे हैं, ऐसे ऐसे मूव कर रहे हैं, जब मॉलिक्यूल्स पास में आए तो इसी रीजन को Compression नाम दिया जाता है। Compression के केस में वॉल्यूम मिनिमम होगी बेटा, डेंसिटी मैक्सिमम होगी और प्रेशर भी वहां पर मैक्सिमम हो जाएगा। तो जरा पढ़ लीजिए, Compression is that part of the longitudinal waves in which particle of the medium are closer to one another than they normally are, यानी पार्टिकल्स नॉर्मली जितना पास होते हैं उससे भी ज्यादा पास अगर आ जाए तो उस रीजन को बेटा हम लोग बोलते हैं Compression, right. And there is momentarily reduction in volume in that region, यानी कि जब मॉलिक्यूल पास पास आ जाएँगे तो वॉल्यूम वहाँ पर कम हो जाएगा, डेंसिटी वहाँ पर बढ़ जाएगी, प्रेशर भी वहाँ पर बढ़ जाएगा। तो Compression वाले रीजन में वॉल्यूम मिनिमम होगी, डेंसिटी ज्यादा होगी और प्रेशर भी वहाँ पर ज्यादा होगा, ठीक है। जबकि Rarefaction की अगर मैं बात करूँ, पहले तो स्पेलिंग ध्यान से देखो, Rarefaction, it is not rare fraction, fraction नहीं है, फैक्शन है, स्पेलिंग गलत मत करना बेटा, Rarefaction. Rarefaction के केस में देखो क्या होगा, जब मॉलिक्यूल्स दूर हो जाए, पार्टिकल्स जहाँ पर देखो दूर हो जाए, ये जो पूरा रीजन देखो आपको दिखाई पड़ रहा है, यही जो रीजन है वो Rarefaction है, जिसमें मॉलिक्यूल देखो दूर दूर है, देखो मॉलिक्यूल देखो दूर दूर है। जब मॉलिक्यूल दूर दूर हो तो वो रीजन Rarefaction कहलाता है, वॉल्यूम बढ़ जाता है, डेंसिटी कम हो जाती है और प्रेशर भी वहाँ पर कम हो जाता है। तो अगर मैं Rarefaction की बात आपसे करूँगा तो वॉल्यूम यहाँ पर मैक्सिमम होगा बेटा, डेंसिटी यहाँ पर मिनिमम हो जाएगी, प्रेशर भी यहाँ पर मिनिमम हो जाएगा। तो Rarefaction वाले केस में जस्ट ऑपोजिट होता है, वॉल्यूम मूवमेंट के लिए बढ़ जाएगा, ठीक है, प्रेशर घट जाएगा, डेंसिटी भी वहाँ पर घट जाएगी। So Rarefaction is that part of the longitudinal wave in which particles of the medium are farther apart than normal, यानी नॉर्मली पार्टिकल्स जितना दूर दूर होते हैं उससे भी ज्यादा दूर जब हो जाएँ तो उस रीजन को हम लोग Rarefaction का नाम देते हैं। And there is momentarily increase in the volume of the medium. जब भी Rarefaction फॉर्म होगा वहाँ पर वॉल्यूम जो है एक मोमेंट के लिए बढ़ जाएगा, वॉल्यूम बढ़ेगा, इसीलिए डेंसिटी कम होगी और प्रेशर भी वहाँ पर कम हो जाएगा। नीचे तो मैं वही पॉइंट बता रहे हैं कि Compression is the region of high pressure. भाई मॉलिक्यूल्स पास पास आ गए है ना, प्रेशर बढ़ गया है वहाँ पर। And whereas Rarefaction is a region of low pressure. कह रहे हैं Compression में प्रेशर हाई होता है जबकि Rarefaction में जो प्रेशर है वो लो हो जाता है। तो ये दोनों पॉइंट्स बेटा आपके दिमाग में होने चाहिए। अब आ जाइए ग्राफ की बात करते हैं। सर ये ग्राफ की बात करते हैं। देखो बेटा, अगर हम लोग Longitudinal Wave की बात कर रहे हैं तो longitudinal wave always propagate in the form of compressions and rarefactions. Compression और Rarefaction के फॉर्म में ये Longitudinal Waves जो होती हैं वो प्रोपगेट कर रही होती हैं। बेटा वेव जाएगी आगे की तरफ, वेव जाएगी आगे की तरफ, ठीक है, लेकिन मीडियम में Compression और Rarefaction फॉर्म हो रहा होगा लगातार, यानी मीडियम की डेंसिटी ज्यादा कम, ज्यादा कम, ज्यादा कम। तो जब वेव आगे की तरफ बढ़ रही होगी तो मीडियम की डेंसिटी में भी चेंज आ रहा होगा, मीडियम में प्रेशर में भी, पार्टिकल्स पे जो प्रेशर फील हो रहा है उस प्रेशर पर भी फर्क पड़ रहा होगा। तो यहाँ पर आप लोग ग्राफ बना सकते हैं डेंसिटी यहां पर आप ग्राफ बनाएंगे डेंसिटी और वेव की पोजीशन के बीच में, डेंसिटी और वेव की पोजीशन के बीच में, या फिर तुम यहां प्रेशर का भी ग्राफ बना सकते हो, आप डेंसिटी या फिर प्रेशर, ठीक है, इसका भी ग्राफ बना सकते हो, बिल्कुल सेम ग्राफ बनेगा, कोई फर्क कोई अंतर नहीं आएगा, ठीक है। डेंसिटी या फिर प्रेशर यहां पर होगा और इधर की तरफ पोजीशन ऑफ the wave होगा या फिर distance travelled by the wave होगा, राइट। तो आप यहां पर देख सकते हैं कि भाई पहले Compression, फिर Rarefaction, फिर Compression, फिर Rarefaction, Compression, Rarefaction. देखो जब डेंसिटी बढ़ जाए तो वहां पर Compression, जब डेंसिटी कम हो जाए Rarefaction, डेंसिटी बढ़ जाए Compression, डेंसिटी कम हो जाए Rarefaction, ठीक है। ऊपर जाने का मतलब डेंसिटी ग्रेटर है, ग्रेटर देन नॉर्मल, और नीचे आने का मतलब है density less than normal. Clear है बेटा? और ये जो सबसे नीचे ये वाली जो एक्सिस है, ये वाली जो एक्स एक्सिस है, वहां पर हमने नॉर्मल डेंसिटी दिखाई है, नॉर्मल डेंसिटी दिखाई है, राइट, जीरो डेंसिटी नहीं, जीरो डेंसिटी नहीं, ध्यान से समझना। यहां पर इस वाली लाइन पर बेटा हमने नॉर्मल डेंसिटी दिखाई है। नॉर्मल डेंसिटी से जब ऊपर हो जाए, नॉर्मल डेंसिटी से जब ऊपर हो जाएगा तो वहां पर क्या फॉर्म होएगा, Compression. नॉर्मल डेंसिटी से जब कम हो जाएगा तो वहां पर क्या फॉर्म होगा, Rarefaction, right. Compression, Rarefaction, Compression, Rarefaction. इस तरीके से हमारी कोई भी Longitudinal Wave जो होती है वो मीडियम में बेटा प्रोपगेट कर रही होती है। लेकिन अगर हम Transverse Wave की बात करें तो Transverse Wave में ऐसा नहीं होता है, क्योंकि Transverse Wave में मीडियम के जो पार्टिकल्स हैं वो up and down, up and down, up and down move कर रहे होते हैं। तो अभी थोड़ी देर बाद मैं आपसे इस ग्राफ के बारे में बात कर रहा हूंगा, ठीक है। मैं इस पे यहां पर स्टार लगा दे रहा हूं कि इस, इस वाले ग्राफ की बात अभी हम लोग को आगे करनी है, ठीक है। तो हम एक काम भी करते हैं, आपके लिए मैं वो वाली जो स्लाइड है ना, ये वाली जो स्लाइड है ना, मैं उसको आगे पहुंचा देता हूं, क्योंकि इस स्लाइड की जरूरत हम लोग को आगे पड़ेगी। यस, आगे पड़ेगी, ठीक है जी। अब आ जाइए सर Transverse Wave की बात करते हैं। सर Transverse Wave क्या होती है, तो मैं आपको फिर से वापस ले चल रहा हूं एनिमेशन में। Transverse Wave में मैंने आपको बताया कि भाई साहब अगर, अगर देखो वेव आगे की तरफ जा रही हो, मीडियम के जो पार्टिकल्स हैं वो अपनी ही जगह पर up and down, up and down, up and down move कर रहे हैं, इस तरह की वेव को, इस तरह की वेव को मेरे प्यारे बच्चों Transverse Wave का नाम दिया जाता है। तो जरा पढ़िए, a wave in which particles of the medium vibrate up and down at right angle, right angle to the direction in which wave is moving. जिस डायरेक्शन में वेव मूव कर रही है उसके परपेंडिकुलर डायरेक्शन में अगर पार्टिकल्स वाइब्रेट कर रहे हों तो ऐसी वेव को हम लोग Transverse Wave का नाम देते हैं। Transverse Wave को हम केवल सॉलिड्स में, केवल लिक्विड्स की टॉप सरफेस पर फ्लो करा सकते हैं, लेकिन गैसेस में हम Transverse Wave को हम फ्लो नहीं करा पाते हैं, राइट है। ये बात किसके लिए हो रही है, मैकेनिकल वेव के लिए।
ये बात किसके लिए हो रही है? मैकेनिकल वेव्स के लिए। जैसे Longitudinal Waves जो हमारी हैं, Longitudinal Waves में भी अगर मैं Sound की बात कर रहा हूं तो वो मैकेनिकल वेव है, ठीक है। Sound को प्रोपगेट करने के लिए मीडियम की रिक्वायरमेंट थी, सॉलिड लिक्विड गैस तीनों में वो प्रोपगेट हो सकता था। लेकिन अगर मैं ट्रांसवर्स वेव की बात करूं और ट्रांसवर्स वेव में भी मैकेनिकल वेव्स की अगर मैं बात करूं तो मैकेनिकल वेव्स को हम लोग केवल सॉलिड में प्रोड्यूस कर सकते हैं या फिर लिक्विड की टॉप सरफेस पर कर सकते हैं। लिक्विड की जो टॉप सरफेस होती है ना बेटा, उसमें एक बड़ी खास प्रॉपर्टी होती है, जब आप लोग इलेवेंथ में आएंगे तब पढ़ेंगे, उस खास प्रॉपर्टी का नाम है बेटा सरफेस टेंशन, ठीक है। लिक्विड की टॉप सरफेस पर एक खास प्रॉपर्टी होती है, एक स्पेशलाइज्ड प्रॉपर्टी होती है जिसका नाम है सरफेस टेंशन। इलेवेंथ में आप लोग पढ़ेंगे डिटेल में। तो सरफेस टेंशन की वजह से लिक्विड की टॉप सरफेस पर भी ये वेव प्रोड्यूस हो सकती है, लेकिन गैसेस में ये वेव प्रोड्यूस नहीं हो सकती है। तो ये बात ध्यान रखना, ट्रांसवर्स वेव को हम सिर्फ सॉलिड में प्रोड्यूस करा पाएंगे, सॉलिड के अंदर भी हम प्रोड्यूस करा पाते हैं, लिक्विड की टॉप सरफेस पे हम प्रोड्यूस कर सकते हैं, लेकिन लिक्विड के अंदर हम इसको प्रोड्यूस नहीं कर सकते हैं, और गैसेस में भी हम इसको प्रोड्यूस नहीं कर सकते हैं ट्रांसवर्स वेव को, ठीक है, मैकेनिकल वाली। लेकिन अगर मैं नॉन मैकेनिकल ट्रांसवर्स वेव की बात करूं, लाइट की बात करूं, लाइट को कहीं भी प्रोड्यूस किया जा सकता है। लाइट को फ्लो करने के लिए किसी मीडियम की भाई साहब रिक्वायरमेंट नहीं होती है। लाइट तो इवन वैक्यूम में भी फ्लो कर जाता है, लाइट वैक्यूम में भी बड़े आराम से मस्ती से बेटा फ्लो कर रहा होता है, राइट। तो यहां पर अब देखो ट्रांसवर्स वेव की बात कर रहे हैं कि भाई साहब ट्रांसवर्स वेव में क्या है कि अगर कोई एक स्प्रिंग हो, देखो अब मैं तुम्हें एक दूसरा एनिमेशन दिखाता हूं, मैं तुमको एक दूसरा एनिमेशन मेरे प्यारे बच्चों दिखाता हूं। ये देखो ये क्या है, एक स्प्रिंग है, ये क्या है, एक स्प्रिंग है, ठीक है। और एक स्प्रिंग ले लो, और तुम भी ये ये एक्सपेरिमेंट आप अपने घर में भी कर सकते हो। एक स्प्रिंग ले लो, उसको एक जगह से बांध दो, यहां पर एक जगह पर फिक्स कर दो कि इस जगह से वो स्प्रिंग मूव नहीं करनी चाहिए, मूव नहीं करनी चाहिए। फिर स्प्रिंग का एक एंड आप पकड़ो और उस एंड को आप ऐसे ऐसे मूव कराओ, उस एंड को आप ऐसे ऐसे मूव कराओ। जैसे ही आप स्प्रिंग के एंड को ऐसे ऐसे मूव करोगे, जरा इस डिस्टर्बेंस को देखो, ये देखो डिस्टर्बेंस ऐसे ऐसे जा रही है, बहुत ध्यान से देखना, केवल एक बार मैं करूंगा, दे, देखना, केवल एक बार मैं करूंगा, देखो वाइब्रेशन पूरा आया ना, देखो केवल एक बार करूंगा मैं, देखो डिस्टर्बेंस देखो पूरा मीडियम डिस्टर्ब हो गया है। अब अगर मैं तुम्हें कंटिन्यूअसली मूव करा करके दिखाऊं, देखो कंटिन्यूअसली हम इसको घुमा रहे हैं, मूव करा रहे हैं, तो ये देखो यहां पर एक वेव प्रोड्यूस हो गई है। और इसी वेव का नाम मेरे प्यारे बच्चों क्या है, इसी वेव का नाम बेटा ट्रांसवर्स वेव है, ठीक है। वेव आगे की तरफ मूव कर रही है, लेकिन मीडियम के पार्टिकल अपनी ही जगह पर up and down, up and down, up and down move कर रहे हैं, ठीक है, मूव कर रहे हैं। बहुत ध्यान से देखना, केवल एक पल्स दे रहा हूं। देखो पल्स क्या होता है, केवल एक बार इसको डिस्टर्बेंस क्रिएट कर दो, उसको पल्स बोलते हैं। चेक करो, चेक करो, पल्स है। अगर मैं अब यहां पर एक कुछ प्रॉपर्टीज है, अगर एम्पलीट्यूड बढ़ा दूंगा तो देखना पार्टिकल बहुत ऊपर तक जाएगा, फिर नीचे तक आएगा। देखो समझ में आ रहा है एम्पलीट्यूड क्या चीज है, समझ में आ रहा है? बाकी अभी आगे तो बताएंगे यार। एम्पलीट्यूड का मतलब है जो पार्टिकल मैक्सिमम कितना ऊपर तक आप पार्टिकल को ले जा रहे हो। चेक करो, यहां तक हम लोग लेके गए, चेक करो यहां तक, यहां तक, ये देखो यहां तक हम लोग लेकर के आए हैं। तो this is amplitude, this is amplitude, ठीक है। ये इसकी मीन पोजीशन है, यहां से मैक्सिमम ऊपर तक तुम लेकर आए हो, और बेटा उतना ही वो नीचे तक भी जाएगा। चेक करना, जब नीचे आएगा ना उतना ही नीचे तक जाएगा। देखो मैं तुम्हें दिखा रहा हूं, ये देखो, उतना ही जितना ऊपर तक लेके आओगे ना वो उतना ही नीचे तक भी जाएगा बेटा। तो इस डिस्टेंस को, ये जो डिस्टेंस है, इसी डिस्टेंस को एम्पलीट्यूड कहा जाता है। Amplitude is the maximum displacement covered by the particle in either side of the mean position. यही है मीन पोजीशन, यही है वो इक्विलिब्रियम पोजीशन। उस इक्विलिब्रियम पोजीशन से मैक्सिमम कितना ऊपर ले जाते हो या मैक्सिमम कितना नीचे तक ले आते हो, यही एम्पलीट्यूड कहलाता है। देखो जैसे जैसे कम करूंगा पार्टिकल का, देखो ऊपर जाना कम हो जाएगा। चेक करो, चेक करो, चेक करो, देखो देखो जितना एम्पलीट्यूड मैंने कम कर दिया, अब केवल थोड़ा थोड़ा मूव कर रहा है। तो एम्पलीट्यूड तुम समझ पाए हो बेटा? एम्पलीट्यूड आप लोग समझ पाए एम्पलीट्यूड क्या चीज होती है? ठीक है सर, ठीक है। अब एक ठीक ठाक एम्पलीट्यूड मैं कर दे रहा हूं। अब अगली चीज देखो तुम्हें समझाता हूं। अगली चीज यहां पर क्या है? फ्रीक्वेंसी। अगली चीज यहां पर क्या है? फ्रीक्वेंसी। फ्रीक्वेंसी का मतलब होता है number of waves created in a medium, या number of this oscillations created in a medium. Number of oscillations in 1 second is known as frequency. तो अभी फ्रीक्वेंसी है 1.5 हर्ट्ज, इसका मतलब एक सेकंड में 1.5 वेव्स बन रही हैं, राइट। अब देखो मैं बढ़ा रहा हूं, देखो मैं बढ़ा रहा हूं, जैसे मैं बढ़ाऊंगा जरा चेक कर लो, क्या ये तेजी से घूमने लगा, क्या यहां पर ज्यादा जल्दी जल्दी ऑसिलेशंस हो रहे हैं, क्या फ्रीक्वेंसी बढ़ गई है? चेक करिए और चेक करो, चेक करो बेटा, धड़ाधड़ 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 वेव्स प्रोड्यूस हो रही हैं, धड़ाधड़ वेव्स प्रोड्यूस हो रही हैं। क्लियर है क्या? क्लियर है क्या? है ना, क्लियर है क्या? देखो स्लो कर दिया मैंने मोशन, चेक कर लो, मोशन को स्लो करके मैं आपको दिखा दे रहा हूं, ठीक है। तो ये हो गया बेटा, राइट। अब दूसरी चीज मैं आपको और फील कराता हूं, देखो और फील कराता हूं, ये देखो, ये भी एक थ्री डी मॉडल है आप सभी लोगों के लिए कि आप लोगों को फील आ जाए कि भाई ये क्या चीजें हैं। तो आप लोग देख सकते हो ये किसी भी मीडियम में जो पार्टिकल्स हैं ये उनका डायग्राम है। ये मीडियम के पार्टिकल्स हैं और मीडियम के जो सारे के सारे पार्टिकल्स हैं, जरा चेक कर लो, सारे पार्टिकल्स अपनी जगह पर कुछ कुछ हल्का हल्का वाइब्रेशन कर रहे हैं। ये जो हल्का हल्का वाइब्रेशन है ये इनका थर्मल मोशन कहलाता है।
ये इनका थर्मल मोशन कहलाता है, जो कि इनके टेम्परेचर के कारण है। इनके अंदर जो रूम टेम्परेचर में होने की वजह से जो हीट है, उस हीट की वजह से ये वाइब्रेशन है, इसको थर्मल मोशन कहा जाता है। इलेवेंथ में आप लोग आएंगे तो काइनेटिक थ्योरी ऑफ गैसेस एक चैप्टर पढ़ेंगे, वहां पर आपको ये समझ में आएगा कि ये जो मोशन इनका हल्का सा जो अभी हो रहा है ना, जो कि हमेशा होता रहता है मीडियम पार्टिकल्स का मोशन, वो उनका थर्मल मोशन है फिलहाल। अब मैं यहां पर Wave प्रोड्यूस करूंगा। अब मैं क्या करूंगा, Wave प्रोड्यूस करूंगा। चेक करो, मैंने यहां पर देखो एक डिस्टर्बेंस दिया, आपको फील हो रहा होगा कि कोई डिस्टर्बेंस है भाई साहब जो आगे बढ़ रहा है। चेक करो, आपको फील हो रहा होगा कोई डिस्टर्बेंस है जो कंटिन्यूअसली बेटा आगे की तरफ मूव हो रहा है, आगे की तरफ मूव हो रहा है, ठीक है। कंटिन्यूअसली कोई डिस्टर्बेंस है जो आगे की तरफ मूव हो रहा है। लेकिन मीडियम के पार्टिकल्स को देखो, ये तो देखो Sound का सोर्स है, तो मैं किसकी बात कर रहा हूं आपसे, Longitudinal Wave की बात कर रहा हूं, ठीक है। Longitudinal Wave की मैं बात कर रहा हूं। Wave आगे की तरफ जा रही है, पार्टिकल्स को देखो, पार्टिकल्स को देखो, ऐसे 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 सारे पार्टिकल देखो, सारे पार्टिकल्स का मोशन ऑब्जर्व कर लो, ऐसे ऐसे ही है, अपनी किसी एक फिक्स पॉइंट के अबाउट ऐसे ऐसे कर रहे हैं बेटा, ठीक है, इस तरीके से कर रहे हैं, राइट। और अगर मैं यहां पर केवल वेव्स का फॉर्म आपको दिखाऊं, चेक करना, चेक करना, अभी मैंने वेव्स को मैंने बंद किया, ठीक है, अभी मैंने बंद किया, कुछ नहीं होगा, देखो एकदम खाली हो जाएगा, एकदम खाली हो गया, राइट। अब मैं वेव्स फिर से प्रोड्यूस कर रहा हूं, चेक करो, वेव्स प्रोड्यूस कर रहा हूं, चेक करो, ठीक है, वेव्स इस तरीके से प्रोड्यूस हो रही होती है, ठीक। पार्टिकल्स का वाइब्रेशन ऐसे हो रहा होता है। पार्टिकल और Wave दोनों को दिखा दूं तो चेक कर लो, पार्टिकल्स और वेव्स दोनों को दिखा दूं तो चेक कर लो मेरे प्यारे बच्चों, यही है Wave, यही है डिस्टरबेंस जो आप उस मीडियम में क्रिएट मेरे प्यारे बच्चों कर रहे हैं। क्लियर है क्या? क्लियर है क्या? ठीक है, ये भी I think आपको समझ में आ गया होगा। तो अब आ जाओ, वापस आते हैं। Transverse Wave का एग्जांपल बता रहे हैं कि भैया एक स्प्रिंग पकड़ के उसको अगर ऐसे ऐसे मूव कराएंगे तो उसमें Transverse Wave इस तरीके की प्रोड्यूस हो जाएंगी। तो अब आप लोग को फील आ गया होगा, ठीक है। इवन वाटर वेव्स जो होती हैं, वाटर में जो डिस्टर्बेंस क्रिएट हो जाता है, that is also, that is also transverse in nature. यानी कि कोई तालाब देखो, एकदम शांत तालाब है, कोई हलचल नहीं हो रही है, पानी बिल्कुल शांत रुका हुआ है, एक पत्थर उठाओ फेंक दो, जैसे ही पत्थर फेंकोगे आप देखेंगे उसमें वाटर की रिपल्स ऐसे ऐसे फॉर्म हो जाएंगी, गोल गोल रिपल्स वहां पर फॉर्म होती हुई आपको फील हो रही होंगी। उन्हीं रिपल्स को हम लोग Transverse Wave कहते हैं। वैसे सीनियर क्लासेस में जब आप आएंगे तो आप पढ़ेंगे कि वाटर में जो रिपल्स फॉर्म हो रही हैं वो ट्रांसवर्स और लॉन्गिट्यूडनल दोनों का मिक्सचर है। लेकिन नाइन्थ के लेवल पर आप सीधे सीधे कह सकते हैं कि जो वाटर वेव्स हैं, जो रिपल्स फॉर्म हो रही हैं, that is transverse in nature. I hope आप सभी को इस बात का बेटा फील आया होगा। अब होता क्या है, मीडियम के particles up and down, up and down, up and down move कर रहे हैं एज शोन here, है ना। जब पार्टिकल्स ऊपर आ जाएं तो उस ऊपर वाली पोजीशन का नाम होता है क्रेस्ट।
पार्टिकल्स जब ऊपर आ जाएं तो ऊपर वाली पोजीशन का नाम क्या है? क्रेस्ट। और जब पार्टिकल्स नीचे चले जाएं तो उसका नाम क्या होता है? ट्रफ। पार्टिकल्स ऊपर आ जाएं नाम क्रेस्ट है, पार्टिकल्स नीचे चले जाएं तो उसका नाम बेटा ट्रफ होता है। तो यहां पर देखो, यहां पर आपको दोनों वेव्स दिखाई जा रही हैं, लॉन्गिट्यूडनल Wave भी है, ट्रांसवर्स Wave भी है। चेक करो, दोनों वेव्स यहां पर मैं आपको दिखा रहा हूं। देखो एक डिस्टर्बेंस है जो आगे की तरफ बढ़ रहा है, ठीक है, Longitudinal Wave है ऊपर वाली, इसलिए सारे पार्टिकल ऐसे ऐसे कर रहे हैं। तो ये जो पूरा रीजन है वो Rarefaction का है, ये वाला जो रीजन है वो Compression का है। देखो ये Compression है, ये Rarefaction है, राइट, Compression है, Rarefaction है। यहां पर आप देखो, यहां पर किसी ट्रांसवर्स Wave की बात आपसे किया जा रहा है, ये ट्रांसवर्स Wave है। देखो ट्रांसवर्स Wave में क्या है, पार्टिकल अपनी जगह पर ऐसे ऐसे कर रहा है, ऐसे ऐसे कर रहा है, तो पार्टिकल जितना मैक्सिमम ऊपर तक जाता है उसको बेटा एम्पलीट्यूड कहते हैं। चेक करो, जैसे ही मैं इसको बढ़ाऊंगा आप चेक करो, ये देखो थोड़ा सा ऊंचाई बढ़ गया, ठीक है। फ्रीक्वेंसी बढ़ाऊंगा तो अभी आप चेक कर लीजिए, ज्यादा वेव्स, ज्यादा वेव्स इधर आगे की तरफ मूव कर रही होंगी, ज्यादा वेव्स आगे की तरफ बढ़ रही होंगी, ठीक है। ये यहां पर मैंने आपको ट्रांसवर्स और Longitudinal Wave दिखाया है, राइट, ये तो मैं पहले ही दिखा चुका हूं आपको। और यहां पर भी ये देखो ट्रांसवर्स Wave का आपका एक एनिमेशन है, राइट। I hope आपको बात समझ में आ रही होगी। जब सारे पार्टिकल्स ऊपर चले जाएं, ऊपर वाली पोजीशन को, ऊपर वाली पोजीशन को क्रेस्ट बोला जाता है, नीचे वाली पोजीशन को ट्रफ बोला जाता है। ऊपर वाली पोजीशन का नाम है क्रेस्ट और नीचे वाली पोजीशन का नाम है ट्रफ। जिस तरीके से Longitudinal Wave Compression और Rarefaction के फॉर्म में ट्रेवल करती हैं, बिल्कुल उसी तरीके से ट्रांसवर्स Wave जो होती है वो क्रेस्ट और रेयर, सॉरी, क्रेस्ट और ट्रफ के फॉर्म में ट्रेवल कर रही होती है, ठीक है। Longitudinal Wave में Compression Rarefaction होता है, जबकि यहां पर क्रेस्ट और ट्रफ होता है। पार्टिकल्स ऊपर आ जाएं क्रेस्ट, पार्टिकल्स नीचे चले जाएं, उस पोजीशन का नाम ट्रफ होता है। तो क्रेस्ट क्या है भाई साहब? The elevation और हम्प, एलिवेशन और hump in the transverse wave is called crest. In other words, crest is that part of the transverse wave in which the particle is above the line of zero disturbance in the medium. देखो ये एक लाइन है जो कि जीरो डिस्टर्बेंस वाली लाइन है, ठीक, यानी कि अगर वेव ना होती तो सारे पार्टिकल्स यहां पर होते, अगर वेव ना होती तो सारे पार्टिकल्स इसी लाइन पर होते। तो this is known as line of zero disturbance. यानी कि अगर जीरो डिस्टर्बेंस है, अगर कोई डिस्टर्बेंस मीडियम में नहीं, अगर कोई वेव मीडियम में नहीं है, तो सारे पार्टिकल्स बेटा इस लाइन पर प्रेजेंट होते, ठीक है। लेकिन जैसे ही डिस्टर्बेंस आई, कुछ पार्टिकल ऊपर हो गए, कुछ पार्टिकल नीचे चले गए, इसी को क्रेस्ट बोल रहे हैं, इसी को ट्रफ बोल रहे हैं। ट्रफ का डेफिनेशन पढ़ो, the depression.
और हॉलो, हॉलो मतलब खोखलापन। The depression और hollow in transverse wave is called trough. In other words trough is that part of the transverse wave which is below the line of zero disturbance. Zero disturbance के नीचे वाला ये जो पॉइंट है इसी को हम लोग क्या बोलते हैं, ट्रो या ट्रफ, ठीक। और जो ऊपर वाला पॉइंट है इसको बोलते हैं बेटा क्रेस्ट, राइट। अब यहां पर ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन है देखो उसी ट्रांसवर्स वेव का। ट्रांसवर्स वेव को अगर ग्राफिकली आपको दिखाना है तो आप सिंपली दिखा सकते हैं। यहां पर हम लोग, अ, पोजीशन ऑफ जीरो डिस्टर्बेंस वाली एक लाइन है, देखो ये ऐसी लाइन है जहां पर पार्टिकल्स का डिस्प्लेसमेंट क्या है, जीरो। इसको हम यहां पर डिस्प्लेसमेंट भी लिख सकते हैं, ठीक है। ये जीरो डिस्प्लेसमेंट वाली लाइन है, ये क्या है, ये जीरो डिस्प्लेसमेंट वाली लाइन है, ठीक है। इसी लाइन को या इसी पोजीशन को बेटा मीन पोजीशन भी कहा जाता है, इसी पोजीशन को मीन पोजीशन भी कहा जाता है। अगर पार्टिकल मीन पोजीशन से ऊपर चला जाए तो उसका नाम है क्रेस्ट। पार्टिकल मीन पोजीशन से नीचे जहां जाता है उस पोजीशन का नाम है, उस जगह का नाम है ट्रफ, राइट। तो क्रेस्ट ट्रफ, क्रेस्ट ट्रफ, इस तरीके से ग्राफ बन जाता है। ऐसा ही कुछ ग्राफ तुम्हारा लॉन्गिट्यूडनल वेव में भी था, लेकिन वहां पर वाई एक्सिस पर हमने डेंसिटी या प्रेशर लिया था, जबकि यहां पर वाई एक्सिस पर डिस्प्लेसमेंट ऑफ पार्टिकल है और एक्स एक्सिस पर तो वही है distance travelled by the wave या पोजीशन ऑफ the wave, ऐसा आप एक्स एक्सिस पर इजीली सिंपली ले सकते हो। अब किसी भी वेव का जो ग्राफ आप बनाते हैं उस ग्राफ में बेटा कुछ कैरेक्टरिस्टिक्स होती हैं, आइए आपको सिखाते हैं, आपको डिटेल में इस कैरेक्टरिस्टिक्स के बारे में समझाते हैं। अगर बेटा मैं किसी भी वेव का एक सिंपल सा ग्राफ यहां पर बना के दिखाऊं तो देखो ये मैंने वाई एक्सिस पर मैंने लिया है displacement of particles, Y axis पर मैंने लिया डिस्प्लेसमेंट ऑफ पार्टिकल्स, ठीक है, पार्टिकल्स का भाई साहब डिस्प्लेसमेंट है, और एक्स एक्सिस पर मैंने लिया है पोजीशन ऑफ वेव या distance travelled by wave. Position of wave भी हम लोग लिख सकते हैं या फिर डिस्टेंस ट्रेवल्ड बाय वेव ऐसा भी लिखा जा सकता है। वेव आगे की तरफ जा रही है एक्स डायरेक्शन में, पार्टिकल्स वाई डायरेक्शन में वाइब्रेट कर रहे हैं, ठीक है। अब देखो जरा पार्टिकल्स में ये वाला जो पोजीशन है मैक्सिमम डिस्प्लेसमेंट का बेटा ये क्रस्ट है, ये भी क्रस्ट है, ये भी क्रस्ट है, जबकि ये वाला पोजीशन ट्रो है, ये वाला पोजीशन ट्रो है, ये वाला पोजीशन भी ट्रो है। तो मैं आपको बताऊं यहां पर सबसे पहला डेफिनेशन डिफाइन किया जाता है वेवलेंथ। वेवलेंथ का मतलब है it is length of one wave. एक वेव की लंबाई जो है वो वेवलेंथ कहलाती है। तो बेटा जरा चेक करो, पहली वेव की शुरुआत यहां से हुई थी और पहली वेव कंप्लीट यहां पर हुई है, ऐसे चल के ऐसे यहां पर ये एक वेव कंप्लीट हुआ यहां पर, उसके बाद फिर से रिपीट हुआ, देखो दूसरा वेव कंप्लीट हुआ है, फिर से रिपीट हुआ, चेक करो तीसरा वेव कंप्लीट हुआ है, यानी कि यहां पर टोटल हम लोगों ने तीन वेव्स बना करके दिखाई है, ठीक। तो एक वेव की जो ये लंबाई है इसी लंबाई को वेव लेंथ कहा जाता है। वेव लेंथ को इस सिंबल लैम्डा से डिनोट करते हैं। ये सिंबल होता है लैम्डा, इसको पढ़ते हैं लैम्डा। ये ग्रीक वर्ड है, that is known as lambda, right. तो ये वेव की लेंथ हो गई। दूसरी डेफिनेशन सुनो, it is the distance between two consecutive crests और ट्रफ्स। दो लगातार आने वाले क्रेस्ट या दो लगातार आने वाले ट्रफ्स के बीच का ये जो डिस्टेंस है ये वेवलेंथ कहलाता है। ये भी वेवलेंथ है, ठीक है, ये भी वेवलेंथ है, ये भी वेवलेंथ है, ये भी वेवलेंथ है। यानी दो कंसेक्यूटिव, दो अगल बगल वाले, दो लगातार आने वाले क्रेस्ट के बीच की दूरी या दो ट्रफ्स के बीच की दूरी भी वेवलेंथ कहलाती है। तो जरा पढ़ो, the minimum distance in which sound wave repeat itself is called wavelength. देखो पहला वेव यहां कंप्लीट हुआ, इतनी डिस्टेंस के बाद ही तो वेव ने खुद को रिपीट किया, ठीक। तो इस मिनिमम डिस्टेंस को वेवलेंथ कहते हैं। In simple word it is length of one complete wave. एक कंप्लीट वेव, देखो एक वेव यहां पर है, इसी एक वेव का जो लेंथ है वही वेवलेंथ कहलाता है। वो ग्रीक लेटर लैम्डा से डिनोट किया जाता है। In a sound wave combined length of a compression and adjacent rarefaction is called wavelength. कह रहे हैं कि भाई एक कंबाइंड लेंथ Compression की, Rarefaction की, Compression और Rarefaction की जो टोटल लेंथ होती है वो हमारी वेवलेंथ कहलाती है। यानी इनडायरेक्टली तुमको ये बोला जा रहा है कि Compression Compression के बीच की दूरी अगर वेवलेंथ कहलाती है तो बेटा एक Compression और एक Rarefaction या एक क्रेस्ट और एक ट्रफ के बीच की दूरी क्या कहलाएगी? बेटा एक क्रेस्ट और एक ट्रफ के बीच का जो डिस्टेंस है वो लैम्डा बाई टू होता है, that is half of the wavelength. तो ये बात ध्यान रखना, दो कंसेक्यूटिव, दो सक्सेसिव क्रेस्ट के बीच की जो दूरी है वो वेवलेंथ है, लेकिन एक क्रेस्ट और एक ट्रफ के बीच की जो दूरी है वो हमारी लैम्डा बाई टू यानी हाफ ऑफ the wavelength कहलाती है। अब बात आई सर ये एम्पलीट्यूड क्या होता है? बेटा एम्पलीट्यूड का मतलब ये देखो मीन पोजीशन है, ये देखो एक्सट्रीम पोजीशन है। मीन पोजीशन से जितना मैक्सिमम आप पार्टिकल को ऊपर लेकर जाते हो या जितना मैक्सिमम आप नीचे तक लेकर के आते हो उसी डिस्प्लेसमेंट को हम लोग एम्पलीट्यूड का नाम देते हैं। So it is the maximum displacement of the particle of the medium from their mean position in either direction of the motion. ठीक है, ओरिजिनल अनडिस्टर्ब्ड पोजीशन से, ये देखो अनडिस्टर्ब्ड पोजीशन है, उसी अनडिस्टर्ब्ड पोजीशन को ही हम लोग मीन पोजीशन भी बोलते हैं, that is Mean position, right? तो मीन पोजीशन से मैक्सिमम जितना ऊपर या मैक्सिमम जितना नीचे आप ले जाते हो उसी डिस्प्लेसमेंट को एम्पलीट्यूड कहा जाता है। किसी भी एक Wave के लिए जो एम्पलीट्यूड है वो जनरली नाइन्थ के सिलेबस में जो तुम पढ़ रहे हो, एम्पलीट्यूड कैसा होता है बेटा? कांस्टेंट होता है। एम्पलीट्यूड की एक फिक्स वैल्यू होती है, राइट, कि भाई पार्टिकल मैक्सिमम कितना जाएगा सर? पांच सेंटीमीटर तक ऊपर जाएगा। अभी वो हो सकता है एक सेंटीमीटर पे हो, दो पर हो, तीन पे हो, लेकिन मैक्सिमम कहां तक जाएगा? पांच सेंटीमीटर तक। ऐसे नीचे कहां तक जाएगा? माइनस फाइव सेंटीमीटर तक जाएगा। अभी कहीं भी हो सकता है, डिस्प्लेसमेंट कुछ भी हो सकता है, but amplitude will be a constant value, amplitude will be a fixed value. I hope आपको बात समझ में आई होगी। टाइम पीरियड क्या होता है सर? टाइम पीरियड का मतलब है time taken to complete one oscillation. एक ऑसिलेशन क्या है? मीन पोजीशन से ऊपर जाना, वहां से नीचे आना, और नीचे जाना, फिर ऊपर आना, इसी को तो ऑसिलेशन बोलते हैं भाई। यहां से ऊपर जाना, फिर नीचे आना, फिर नीचे आना, फिर यहां से ऊपर आना, ये इतना जो मोशन है यही वन ऑसिलेशन कहलाता है। तो एक ऑसिलेशन कंप्लीट करने में जो टाइम लगे वही टाइम पीरियड है। So time required to produce one complete wave या एक साइकिल, यही तो एक साइकिल है बेटा, यही तो एक साइकिल है। या Wave यहां से चली, यहां तक पहुंची, एक Wave कंप्लीट हो गई, यहां पर एक Wave कंप्लीट हो गई, तो यहां से यहां तक में जो टाइम लग जाए वही टाइम पीरियड कहलाता है। या पार्टिकल को ऊपर जाने और नीचे आने फिर वापस आने में जो टाइम लग जाए वही हमारा क्या कहलाता है? Time period. So one complete wave is produced by one full vibration of the vibrating body. एक Wave हम तभी मानते हैं, एक कंप्लीट Wave हम तभी मानते हैं जब पार्टिकल का भी एक पूरा वाइब्रेशन बेटा हो जाए, right. So time taken to complete one vibration is called time period. या तो आप ये कहो कि वेवलेंथ के बराबर डिस्टेंस चलने में Wave को जितना टाइम लगे वही टाइम पीरियड कहलाता है। दूसरी डेफिनेशन सुनो, पार्टिकल को पूरा वाइब्रेट करने में जितना टाइम लगे वही टाइम पीरियड कहलाता है। तीसरी डेफिनेशन सुनो, time required to produce one complete wave, एक कंप्लीट Wave प्रोड्यूस करने में जो टाइम लगे वही टाइम पीरियड कहलाता है। और बेटा टाइम पीरियड को हम लोग कैपिटल टी से रिप्रेजेंट कर रहे होते हैं। फ्रीक्वेंसी जो है इसको एफ से डिनोट किया जाता है और सीनियर बुक्स में देखोगे तो इस तरह का एक सिंबल होता है, इसको न्यू पढ़ते हैं, न्यू, राइट। तो एफ या न्यू ये दोनों ही इसके सिंबल है। फ्रीक्वेंसी का मतलब होता है it is number of waves created in a second. एक सेकंड में कितनी वेव्स प्रोड्यूस हो रही हैं, या number of oscillations performed by the particle in one second is known as frequency. एक सेकंड में पार्टिकल ने कितने वाइब्रेशंस परफॉर्म कर दिए, कितने साइकिल्स परफॉर्म कर दिए, यही फ्रीक्वेंसी है। तो frequency tells us the rate at which waves are produced, waves किस रेट पर प्रोड्यूस हो रही हैं, ठीक है। Number of complete waves produced in one second is also known as frequency, right? Number of the vibrations per second is called frequency. ये भी इसका डेफिनेशन है। तो हर एक चीज की बेटा तीन तीन डेफिनेशन दे रहे हैं, लेकिन आपको कोई एक ही लिखनी है जो तुम्हें अच्छी लगे, राइट। फ्रीक्वेंसी जो है that is reciprocal of time period. Frequency जो है वो वन अपॉन टाइम पीरियड कहलाता है। तो frequency F is one upon time period. ये फॉर्मूला देखो कहां से आया, वन अपॉन टाइम पीरियड वाला। आप इसमें थोड़ा अपना दिमाग लगा सकते हो भाई कि एफ फ्रीक्वेंसी का मतलब क्या था? फ्रीक्वेंसी का मतलब है F oscillations in, F oscillations in one second. भाई फ्रीक्वेंसी का मतलब क्या होता है? फ्रीक्वेंसी मतलब number of oscillations in one second, है ना। तो एफ ऑसिलेशंस बेटा एक सेकंड में हो रहे हैं, तो एक ऑसिलेशन में आखिर कितना टाइम लगेगा बेटा? सो वन ऑसिलेशन इन, एक ऑसिलेशन कितने में होगा? वन बाई एफ सेकेंड में होगा। और एक ऑसिलेशन में लगा हुआ जो टाइम होता है वही क्या कहलाता है? Time period. वन ऑसिलेशन का जो टाइम है that is known as time period. तो टाइम पीरियड टी जो है वो वन बाई एफ सेकेंड के बराबर हो गया। तो ये देखो एक छोटा सा डेरिवेशन आ गया कि time period is reciprocal of frequency, और we can write frequency is, और we can write frequency F is one upon time period. ठीक है, फ्रीक्वेंसी के अगर मैं तुमसे यूनिट्स की बात करूं, यूनिट्स ऑफ फ्रीक्वेंसी की मैं अगर आपसे बात करूं तो आप जरा ध्यान से समझो, क्योंकि यहां पर क्या हो रहा है, सेकंड वन बाई, देखो फ्रीक्वेंसी क्या है, वन अपॉन टाइम पीरियड है, तो टाइम पीरियड नीचे आया तो सेकंड नीचे आ जाएगा ना, तो इसको आप पर सेकंड लिख सकते हो, इसको आप सेकंड इनवर्स लिख सकते हो, ठीक है, इसी को आप ऐसे लिख सकते हो पर सेकंड, है ना, और इसी को हर्ट्स भी कहा जाता है, इसी को हर्ट्स भी कहा जाता है, जिसको शॉर्ट में हम लोग एच जेड लिखते हैं। जैसे अगर कोई पार्टिकल है उसकी फ्रीक्वेंसी है मान लो थ्री हर्ट्स, इसका मतलब क्या है, it will produce three waves in one second, it will produce three waves in one second, या it will create three oscillations in one second, right. ये फ्रीक्वेंसी का मतलब होता है अगर कभी भी लिखा जाए फ्रीक्वेंसी थ्री हर्ट्ज है तो, राइट। अगली चीज है बेटा वेलोसिटी ऑफ Wave क्या है। बहुत ही सिंपल सी चीज है कि भैया Wave की वेलोसिटी, Wave की वेलोसिटी को हम लोग v से रिप्रेजेंट करते हैं। It is distance travelled by the wave in one second.
Wave एक सेकंड में कितना डिस्टेंस आगे की तरफ ट्रेवल कर रहा है उसी को बेटा वेव की स्पीड कही जाती है या वेव की वेलोसिटी कही जाती है। The distance travelled by the wave in one second is called speed of the wave. देखो वेलोसिटी की बजाय अच्छा वर्ड है, आप यहाँ स्पीड लिखिए क्योंकि आपने यहाँ डिस्टेंस लिखा है, राइट। लेकिन, लेकिन अगर मैं यहाँ डिस्प्लेसमेंट लिख दूँगा, ठीक है, displacement travelled by the wave in one second, so that will be known as velocity of the wave. इसको v से रिप्रेजेंट करते हैं और इसका यूनिट मीटर पर सेकंड होता है। जैसे किसी भी ऑब्जेक्ट की स्पीड या वेलोसिटी का यूनिट मीटर पर सेकंड है, ऐसे ही वेव की स्पीड या वेलोसिटी का यूनिट भी मीटर पर सेकंड ही होता है, ठीक है। अब एक बहुत इंपॉर्टेंट हम लोग डेरिवेशन की तरफ आ गए हैं। It is very important, that is relationship between speed, frequency and wavelength. Speed, frequency और वेवलेंथ, इन तीनों के बीच के रिलेशन की बात बेटा कर रहे हैं। तो एक चीज जरा समझो, स्पीड ऑफ वेव क्या होती है? स्पीड ऑफ वेव का सिंपल सा मतलब है ना क्या, distance travelled by wave, distance travelled by wave upon time period, है ना, upon time taken. Distance travelled by the wave upon time taken. भैया स्पीड क्या होती है? डिस्टेंस अपॉन टाइम के बराबर। तो मेरे प्यारे बच्चों किसी भी वेव की स्पीड को मैं v लिख सकता हूं। डिस्टेंस वेव ने कितना चला है, अगर वो डिस्टेंस वेवलेंथ के बराबर है तो एक वेवलेंथ के बराबर डिस्टेंस ट्रेवल करने में कितना टाइम लगता है, तो वही तो टाइम पीरियड है। तो v is equal to lambda upon t हो जाएगा, यानी वेलोसिटी ऑफ the wave जो है वो wavelength upon time period of the wave हो जाएगा। और, और जरा चेक करो, one upon time period into wavelength लिख सकते हैं इसको हम लोग। वन अपॉन टाइम पीरियड को ही फ्रीक्वेंसी कहा जाता है। तो एक रिलेशन हमारे पास और आ गया कि velocity of the wave, speed of the wave is equal to frequency multiplied by wavelength. तो speed of wave is equal to frequency multiplied by wavelength, v बराबर एफ लैम्डा। ये भी एक फॉर्मूला मेरे प्यारे बच्चों निकल कर आ गया, ठीक है। अब एक बात ये ध्यान रखना, फ्रीक्वेंसी के बारे में एक बड़ा इंपॉर्टेंट पॉइंट है। Frequency is always property of source. Frequency जो होती है बेटा वो हमेशा सोर्स की प्रॉपर्टी होती है। फ्रीक्वेंसी जो होती है वो सिर्फ और सिर्फ सोर्स पर डिपेंडेंट होती है, ठीक है। अगर सोर्स सेम है तो फ्रीक्वेंसी भी सेम रहेगी, अगर सोर्स चेंज हो गया तो फ्रीक्वेंसी चेंज हो जाएगी। ये बात आपको अभी से लेकर के क्लास ट्वेल्थ तक अपने दिमाग में रखना है, क्योंकि जब आप क्लास ट्वेल्थ में आओगे, मैं फिर से पढ़ा रहा हूंगा उस समय आपको, और वहाँ पर इस पॉइंट का यूज इलेवेंथ में भी ट्वेल्थ में भी कई बार मैं आपसे करूँगा, राइट। तो ये बात ध्यान रखना, फ्रीक्वेंसी जो है that is always property of source. Frequency हमेशा सोर्स की प्रॉपर्टी मेरे प्यारे बच्चों होती है। आ जाओ कुछ छोटे-छोटे क्वेश्चंस आपको दिखाते हैं। What is the frequency of the sound wave whose time period is 0.05 seconds?
अगर टाइम पीरियड इतना है, फ्रीक्वेंसी पूछ रहा है, frequency is defined as reciprocal of time period, है ना। So that will be 1 upon 0.05 के बराबर। और बेटा अगर मैं 100 का ऊपर और 100 का नीचे मल्टीप्लाई कर दूं तो मेरे प्यारे बच्चों ये बन जाएगा 100 डिवाइडेड बाई 5। 100 डिवाइडेड बाई 5 का मतलब हो गया 20 हर्ट्ज। तो इस ऑब्जेक्ट की जो फ्रीक्वेंसी है बच्चा, वो फ्रीक्वेंसी हो गई हमारी 20 हर्ट्ज। ठीक है, अगले question में देखते हैं बेटा, the wavelength of the sound emitted by the source is. तो आपको वेवलेंथ गिवन है 1.7 इंटू 10 की पावर माइनस टू मीटर के बराबर। Calculate the frequency of the sound, आपको फ्रीक्वेंसी निकालनी है, ठीक है, लेकिन अभी मैं मशीन को रिस्टार्ट करता हूं। हाँ बेटा देखो, इसमें यह कहा जा रहा है the wavelength of the sound emitted by the source is, तो वेवलेंथ हम लोग को गिवन है 1.7 इंटू 10 की पावर माइनस टू मीटर के बराबर। Calculate the frequency of the sound, frequency हम लोग को निकालनी है। Velocity, if its velocity is 343.4 metre per second. तो आपको देखो वेव की वेलोसिटी गिवन है, आपको वेवलेंथ गिवन है, आपसे फ्रीक्वेंसी पूछी जा रही है। तो बेटा यहां पर हमें सिंपली लिखना है यूजिंग रिलेशन, यूजिंग रिलेशन, कौन सा relation, V is equal to F lambda. तो वेलोसिटी है 343.4 is equal to frequency हमें निकालना है और वेवलेंथ है 1.7 इंटू टेन की पावर माइनस टू मीटर के बराबर। तो फ्रीक्वेंसी की वैल्यू है 343.4 डिवाइडेड बाई 1.7 इंटू टेन की पावर माइनस टू के, ठीक। अब यहां पर जरा चेक करते हैं हम लोग इसको, आइए डिवाइड करते हैं। 343.4 डिवाइडेड बाई 1.7, बेटा डिवाइड अगर आप करोगे तो आएगा 202, 202 मल्टीप्लाइड बाई, देखो 10 की पावर माइनस टू है बेटा, ऊपर जाएगा प्लस टू हो जाएगा, तो ये जो फ्रीक्वेंसी है वो 20,200 हर्ट्ज निकल कर आ गई, राइट। 20,200 हर्ट्ज ये फ्रीक्वेंसी उस वेव की निकल कर आ गई। और अभी आगे हम लोग पढ़ेंगे कि जब फ्रीक्वेंसी 20,000 हर्ट्ज से ऊपर होती है Sound में, तो इस तरह के Sound को अल्ट्रासाउंड कहा जाता है। अगर फ्रीक्वेंसी 20 हर्ट्ज से ज्यादा हो, ठीक है, 20,000 हर्ट्ज से ज्यादा अगर बेटा फ्रीक्वेंसी कभी भी आ जाए तो ऐसे Sound को क्या नाम दिया जाता है, अल्ट्रासाउंड। ये अभी हम लोग आगे डिटेल में इसी चैप्टर में आगे पढ़ने वाले हैं, राइट। चलो नेक्स्ट question है, a source is producing 1500 sound waves in 3 seconds, यानी 3 सेकंड में 1500 वेव्स बेटा अगर प्रोड्यूस हो रहे हैं तो एक सेकंड में कितने होंगे, है ना। सो 3 सेकंड्स में we can write in 3 seconds waves Produced is equal to 1500। तीन सेकंड्स में बेटा 1500 Wave प्रोड्यूस हो रही हैं, तो एक सेकंड में, एक सेकंड में वेव्स प्रोड्यूस्ड कितनी हो जाएंगी? That will be 1500 divided by 3, और इसी को बेटा हम बोलते हैं 500, और यही क्या है? फ्रीक्वेंसी। तो यहां पर जिस Wave की बात कर रहे हैं, जिस सोर्स की बात कर रहे हैं, उस सोर्स की फ्रीक्वेंसी कितनी आ गई है? 500 हर्ट्ज के बराबर, राइट। आगे कह रहे हैं if the distance covered by the compression and adjacent rarefaction be 68 centimetre. कह रहे हैं कि Compression और जस्ट बगल वाले Rarefaction के बीच का जो डिस्टेंस है वो 68 सेंटीमीटर है। तो मेरे प्यारे बच्चों जरा सोचो, एक Compression और जस्ट बगल वाला Rarefaction के बीच का जो डिस्टेंस होता है वो लैम्डा बाई टू होता है। लैम्डा बाई टू हमारा 68 सेंटीमीटर है, तो वेवलेंथ की वैल्यू 2 इंटू 68 सेंटीमीटर आ जाएगा बेटा, ठीक है। तो वेवलेंथ तुम्हारा निकल करके आ जाएगा that will be 68 multiplied by 2, यानी कि 136 सेंटीमीटर, ये वेवलेंथ हो गया। अब हमसे कह रहे हैं कैलकुलेट फ्रीक्वेंसी, तो देखो सबसे पहला काम तो हम लोगों ने कर ही लिया। फर्स्ट ऑप्शन में फर्स्ट हम लोगों ने फर्स्ट पार्ट देखो सॉल्व कर लिया। फर्स्ट पार्ट में फ्रीक्वेंसी पूछ रहे हैं, निकाल दिया हमने। सेकंड पार्ट में वेवलेंथ बेटा पूछ रहे हैं, तो ये रहा समझ लो आपका सेकंड पार्ट, राइट, वो भी हमने निकाल दिया। तीसरे पार्ट में वेलोसिटी पूछ रहे हैं कि सर Wave का वेलोसिटी कितना होगा। तो बेटा किसी भी Wave का जो वेलोसिटी होता है that is v is equal to f lambda. Frequency है 500 हर्ट्ज के बराबर और वेवलेंथ जो है वो 136 सेंटीमीटर है। 100 से डिवाइड करोगे तो किसमें कन्वर्ट हो जाएगा? मीटर्स में कन्वर्ट हो जाएगा, ठीक है। दो जीरो से बेटा दो जीरो कैंसिल हो जाएंगे। 136 जो आया है इसमें 5 का मल्टीप्लाई करेंगे तो आएगी वैल्यू 680। तो वेलोसिटी बेटा कितनी हो गई? 680 मीटर पर सेकेंड, 680 मीटर पर सेकेंड, ये उस Wave की वेलोसिटी हो गई, ठीक है। नेक्स्ट है बेटा Production Of Sound, कि सर Sound का प्रोडक्शन आखिर कैसे होता है, तो मैं पहले ही बता चुका हूं, Sound का प्रोडक्शन सिर्फ और सिर्फ वाइब्रेशन से होता है। So vibration is the source of sound. So sound is produced only when the object is vibrating, यानी move back and forth rapidly. In other words, sound is produced by the vibrating objects. Vibrating objects से ही sound produce होता है। और वाइब्रेशन के लिए जो एनर्जी रिक्वायर्ड है वो किसी ना किसी एक्सटर्नल सोर्स से पता चलती है। जैसे अगर मैं अभी बोल रहा हूं तो यहां पर हम लोग के गले में एक वोकल कॉर्ड होती है, वोकल कॉर्ड यहां पर इस समय वाइब्रेट कर रही है, उसी वाइब्रेशन से आपको Sound सुनाई पड़ रहा है। और सर ये कैसे वाइब्रेट हो रही है, तो उसके लिए मैं अपनी एनर्जी यूटिलाइज कर रहा हूं, जो मैंने खाना वाना खा करके भैया स्टोर कर रखी है, है ना। ये तो बायोलॉजी में पढ़ा ही होगा, एटीपी वगैरह इस तरीके से एनर्जी, अ, होती है ना बायोलॉजी में, आपने पढ़ा होगा, मेरे को तो ज्यादा आता नहीं बायोलॉजी, लेकिन आप लोग को आती होगी मेरे से ज्यादा बायोलॉजी, है ना। 38 एटीपी की एनर्जी आती है भैया ग्लूकोज को जब हम लोग बर्न कर रहे होते हैं, तो ये मैं उसी एनर्जी से जो ग्लूकोज मैंने खाना खा के बनाया अपनी बॉडी में, उसी एनर्जी से ये वोकल कॉर्ड्स वाइब्रेट हो रहे हैं और वही है यहां पर Sound का मेन कारण, राइट। नेक्स्ट है बेटा, आपसे कह रहे हैं जैसे अगर किसी सितार में बात करें, जैसे इंस्ट्रूमेंट है सितार, ठीक है, सितार में जो रस्सियां लगी होती हैं उन्हीं रस्सियों के वाइब्रेशन से, इन बाई वाइब्रेटिंग स्ट्रिंग्स, सितार में यही होता है। बांसुरी की बात करें तो बांसुरी में जो एयर हम लोग ब्लो कर रहे होते हैं वो एयर वाइब्रेट कर रही होती है। तबले की बात करें तो तबले का ये जो मेम्ब्रेन है, जो ऊपर वाली स्किन होती है, ये वाइब्रेट कर रही होती है। और किसी मंजीरे की बात करें तो मंजीरे में ये जो प्लेट लगी होती है ना, प्लेट होती है जिसको ऐसे ऐसे पीट रहे होते हैं हम लोग, तो वो प्लेट वहां पर वाइब्रेट कर रही होती है। यानी कोई ना कोई वाइब्रेट जरूर कर रहा है अगर Sound वहां पर बेटा प्रोड्यूस हो रहा है तब, ठीक। So sound needs a material medium to travel, यानी कि ट्रेवल करने के लिए Sound को हमेशा एक मीडियम की रिक्वायरमेंट होती है। यही कारण है कि जो Sound है वो मैकेनिकल Wave होती है। Sound आपका सॉलिड में, लिक्विड में, गैसेस में, तीनों में प्रोपगेट कर सकता है। So the substance through which sound is travelling is called medium. Medium can be solid, liquid, gas. Sound के लिए सॉलिड, लिक्विड, गैस कोई भी मीडियम हो सकता है, ठीक है। उसी को मटेरियल मीडिया कहते हैं, ठीक है। जिस मीडियम में Sound ट्रेवल कर रहा है वही मटेरियल मीडिया है। Sound has a material medium like solid, liquid, gas to travel and to be heard. यही कारण है कि Sound किस तरह का Wave है बेटा, Sound मैकेनिकल Wave होता है। और ये मैं पहले ही आपको सिखा चुका हूं, मैं आपको समझा चुका हूं। On the other hand light and radio waves, light waves जो होती हैं वो नॉन मैकेनिकल होती हैं, उनको किसी मीडियम का रिक्वायरमेंट नहीं होता है। ये जो रेडियो वेव्स लिखा है ना, ये रेडियो वेव्स भी लाइट वेव्स का ही एक पार्ट है। जब आप लोग अभी ट्वेल्थ क्लास में इलेक्ट्रोमैग्नेटिक स्पेक्ट्रम पढ़ेंगे तो वहां पर आपको समझ में आएगा कि जो लाइट है उसी में विजिबल लाइट भी है, उसी में अल्ट्रावायलेट लाइट भी है, उसी में इंफ्रारेड लाइट भी है, उसी में रेडियो वेव्स भी हैं, उसी में गामा वेव्स भी हैं। ये सब लाइट का ही स्पेक्ट्रम है, लाइट का ही पार्ट है, ठीक है। तो लाइट जो है वो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक Wave होती है। लाइट को किसी मीडियम की रिक्वायरमेंट नहीं है। Light can travel even through vacuum, लेकिन Sound वैक्यूम में बेटा ट्रेवल नहीं कर पाता है, लेकिन लाइट जो है वो ट्रेवल कर सकती है। अब यहां पर देखो स्पीड ऑफ Sound में आपको बता रहे हैं कि स्पीड ऑफ Sound सबसे पहली बात नेचर ऑफ मीडियम पर डिपेंडेंट है। सॉलिड में स्पीड सबसे ज्यादा है। सॉलिड में भी अगर मैं आयरन की बात कर लूं तो आयरन में स्पीड देखो लगभग कितनी है, 5130 मीटर पर सेकंड, यानी लगभग लगभग 5000 मीटर पर सेकंड हो गई। वाटर में Sound की स्पीड मैं आपको बताऊं लगभग 1500 मीटर पर सेकंड हो गई है, ठीक है। लेकिन एयर में अगर देखें तो लगभग 344 मीटर पर सेकंड के बराबर होती है, ठीक।
स्पीड ऑफ Sound के बारे में अगर मैं आपको इसका फॉर्मूला बताऊं, इलेवेंथ लेवल की चीज है। स्पीड ऑफ Sound का फॉर्मूला होता है under root gamma P upon rho के बराबर, ठीक है। ये गामा जो है ना बेटा, गामा एयर के लिए एक समझ लो कांस्टेंट होता है। Gamma is a constant for air, it is a constant for air, ठीक है। एयर के लिए अगर मैं तुम्हें गामा की वैल्यू बता दूं तो that is, मैं तुम्हें सॉल्व करके बता दे रहा हूं, वन प्लस टू बाई फाइव, तो ये बनेगा सेवन बाई फाइव। तो एयर के लिए तुम लोग याद कर सकते हो गामा की वैल्यू एयर के लिए बेटा कितनी होती है, सेवन बाई फाइव के बराबर, ठीक है। एयर के लिए गामा कितना होता है, सेवन बाई फाइव। पी क्या है, जिस जगह पर, जिस जगह पर Sound ट्रेवल कर रहा हो उस जगह का प्रेशर कितना है। अगर एयर में Sound ट्रेवल कर रहा है तो एयर का प्रेशर कितना है, तो एयर का प्रेशर एटमॉस्फेरिक प्रेशर होता है वन एटीएम के बराबर, शायद आपको पता हो, one point zero one into ten की पावर फाइव पास्कल के बराबर। रो जो होता है वो उस मीडियम की डेंसिटी है, जैसे एयर की डेंसिटी अगर देखें तो वन पॉइंट टू नाइन होती है, मैं वो भी लिख दे रहा हूं। डेंसिटी ऑफ एयर अगर मैं लिखूं तो that is one point two nine kilogram पर मीटर क्यूब के बराबर। अगर आप गामा, पी और रो इन सब की वैल्यू उठा के रख दोगे तो एयर में Sound की जो स्पीड निकल करके आएगी वो लगभग लगभग 332 मीटर पर सेकंड निकल करके आएगी, 332 मीटर पर सेकंड। तो एयर में Sound की जो स्पीड है वो लगभग लगभग 332 मीटर पर सेकंड या 330 मीटर पर सेकंड के बराबर निकल कर आती है। और ये जो स्पीड है वो जीरो डिग्री सेल्सियस पर है, एट जीरो डिग्री सेल्सियस, ठीक है। Sound की स्पीड ये कितने टेम्परेचर पर है बेटा, जीरो डिग्री सेल्सियस पर है। लेकिन अगर हम लोग टेम्परेचर बढ़ाएंगे, अगर हम लोग टेम्परेचर बढ़ाएंगे तो बेटा Sound की जो स्पीड है वो भी बढ़ रही होगी। तो स्पीड ऑफ Sound जो होता है मैं आपको बता रहा हूं directly proportional to under root of temperature होता है। स्पीड ऑफ Sound जो है वो directly proportional to under root of temperature होता है। जैसे जैसे टेम्परेचर बढ़ेगा, जैसे जैसे टेम्परेचर में इंक्रीमेंट आएगा, स्पीड ऑफ Sound भी बेटा इंक्रीज हो रहा होगा। तो अगर मैं जीरो डिग्री सेल्सियस पे बताऊं तो स्पीड ऑफ Sound जो है वो 332 मीटर पर सेकंड है, लेकिन अगर लगभग 25 डिग्री सेल्सियस पे मैं आपको बताऊं तो वो 344 मीटर पर सेकंड है। यानी स्पीड ऑफ Sound जो है वो टेम्परेचर के साथ बढ़ता है। और इसका अगर तुम फॉर्मूला मेरे से पूछोगे तो मैं एक फॉर्मूला तुम्हें बता सकता हूं। Speed of the sound at T degree Celsius, speed of sound at T degree Celsius is equal to speed of sound at zero degree Celsius जो कि 332 होता है, plus 0.61 into that temperature, ठीक है। तो ये एक डायरेक्ट फॉर्मूला तुम लोग अभी Class 9th के लेवल पे जान सकते हो। अभी 9th के लेवल पे इतना फॉर्मूला बेसिक बेसिक जाने रहो कि स्पीड ऑफ Sound जो है वो टी डिग्री सेल्सियस पर कितना है। टी क्या है सर? कभी मैंने आपसे पूछा बेटा 25 डिग्री सेल्सियस पर बताओ जरा, तो आप कहोगे यहां सर टेम्परेचर की जगह 25 रख दो।
जैसे ही आप 25 रखोगे, इसको सॉल्व करोगे, मल्टीप्लाई करोगे, तो वैल्यू लगभग लगभग 344 मीटर पर सेकंड के बराबर आ जाएगी। या कहो तो मैं तुम्हें सॉल्व करके दिखा दूँ। देखो अगर मैं यहाँ 25 रखूँ तो 0.61 मल्टीप्लाइड बाई 25 होगा, 0.61, 0.61 मल्टीप्लाइड बाई 25 टेम्परेचर, ठीक है, 15.25 हुआ, उसमें 332 जोड़ दो बेटा, उसमें 332 जोड़ दो, कितना आ गया देखो 347.25 मीटर पर सेकेंड। यानी कि at, at 25 degree Celsius speed of sound बेटा कितना होता है 347.25 मीटर पर सेकेंड, लगभग लगभग तीन सौ सैंतालीस, तीन सौ सैंतालीस पॉइंट टू फाइव मीटर पर सेकेंड। और अगर बेटा मैं यहीं पर 0.61, 0.61 मल्टीप्लाइड बाई, अगर मैं मान लो 20 डिग्री सेल्सियस कर दें और उसमें हम लोग 332 जोड़ दें तो आप देख सकते हो ये कितना आएगा 344.2 मीटर पर सेकेंड। यानी कि ये जो यहाँ लिखा हुआ है तुम्हारे पास, ये जो लिखा हुआ है ना 344, ये कितने टेम्परेचर पर है बेटा, एट 20 डिग्री सेल्सियस। तो ये देखो मैंने पूरी पूरी बात अब आपको डिटेल में बता दिया है। 0 डिग्री सेल्सियस पर Sound की स्पीड कितनी है, 332 मीटर पर सेकेंड। पच-, 20 डिग्री सेल्सियस पे कितनी है, लगभग लगभग 344 मीटर पर सेकेंड। थोड़ा सा और बढ़ाओगे तो 347 मीटर पर सेकंड के आसपास हो जाएगा। यानी कि टेम्परेचर बढ़ाने पर Sound की जो स्पीड है वो बढ़ रही होती है। तीसरा पॉइंट है speed of the sound depends on the humidity of the air. यानी स्पीड ऑफ Sound के बारे में आपको बताऊँ, it also directly proportional to humidity. जिस एयर में ह्यूमिडिटी ज्यादा होगा, जिस एयर में मॉइस्चर ज्यादा होगा, उस एयर की डेंसिटी कम होती है, इसलिए उस मीडियम में भाई डेंसिटी अगर कम हो जाएगी, डेंसिटी अगर कम हो जाएगी बेटा तो स्पीड वहाँ पर बढ़ जाएगी। इसीलिए speed of the sound is directly proportional to humidity. तो एक पॉइंट आप दिमाग में रख सकते हैं कि ड्राई एयर की जो डेंसिटी है वो ह्यूमिड या फिर मॉइस्ट एयर से ज्यादा होती है। ड्राई एयर की डेंसिटी ज्यादा है और मॉइस्ट एयर की जो डेंसिटी है वो कम होती है, ठीक है। ह्यूमिड एयर की डेंसिटी जो है वो कम होती है। अगर इसको भी समझना है तो दिम-, दिमाग ऐसे लगा सकते हो। देखो ड्राई एयर में क्या है, ऑक्सीजन है, नाइट्रोजन है। नाइट्रोजन का मॉलिक्यूलर मास कितना, 28, ऑक्सीजन का कितना, 32, ठीक है। अब सोचो 28 और 32 वालों को हटाकर अगर मैं उसमें वाटर डाल दूँ, पानी डाल दूँ, जैसे ह्यूमिड एयर होता है, ह्यूमिड एयर का मतलब क्या है कि वहाँ पर मॉइस्चर भी प्रेजेंट है। अगर मॉइस्चर प्रेजेंट है तो ऐसी वाली बात हुई ना कि हमने ऑक्सीजन नाइट्रोजन हटाया और उसमें पानी मिला दिया। तो जैसे दूध में जब पानी मिलाते हो तो उस दूध की डेंसिटी कम हो जाती है, दूध हल्का हो जाता है, डेंसिटी कम हो जाती है। बिल्कुल उसी तरीके से जब एयर में वाटर मिला दोगे तो एयर की डेंसिटी भी कम हो जाएगी, क्योंकि वाटर का मास 18 है।
ऑक्सीजन का 32, नाइट्रोजन का 28। तो तुम 32 28 वालों को हटाकर 18 वाली कोई चीज डाल रहे हो तो ऑब्वियस है ना भाई साहब मास कम हो जाएगा। I hope यार समझ में आया होगा, नहीं समझ में आया तो अच्छी बात है क्योंकि तुम्हारे सिलेबस में नहीं है। तुमको बेसिक बेसिक पता होना चाहिए कि ह्यूमिडिटी बढ़ाओगे तो स्पीड ऑफ Sound मेरे प्यारे बच्चों बढ़ जाएगा। बाकी मैंने तुम्हें डिटेल में समझाने की कोशिश की है। अगला जो कॉन्सेप्ट हमारे पास है that is Sonic Boom. Sir ये Sonic Boom क्या होता है? भाई साहब कुछ ऐसे भी ऑब्जेक्ट्स हैं, कोई ऐसे जेट एरोप्लेन्स हो सकते हैं, फाइटर जेट्स हो सकते हैं, कोई मिसाइल हो सकता है, कोई रॉकेट हो सकता है जिसकी स्पीड Sound की स्पीड से ज्यादा है। अगर कोई ऑब्जेक्ट Sound की स्पीड से भी फास्ट ट्रेवल कर रहा होता है तो वहां पर जो, अ, इफेक्ट क्रिएट हो रहा है, जो Sound क्रिएट हो रहा है, उसी को Sonic Boom कहा जाता है। So many objects like aircraft, bullets, rockets, etc. travel at the speed which is greater than the speed of sound in air. कुछ ऐसे ऑब्जेक्ट्स हैं जो Sound की स्पीड से भी फास्ट चलते हैं, they are said to have supersonic speed. तो Sound की स्पीड से फास्ट अगर किसी ऑब्जेक्ट की स्पीड है तो उसकी स्पीड को सुपरसोनिक स्पीड कहा जाएगा। And due to its very high speed supersonic aircraft produces extremely loud sound wave. जब स्पीड बहुत ज्यादा होती है तो उनकी वजह से बहुत ही लाउड Sound क्रिएट होता है जिसको शॉक Wave कहते हैं। Shock wave produced by the supersonic aircraft carry great amount of energy. ये जो शॉक Wave है इसमें बहुत ज्यादा एनर्जी होती है। The tremendous air pressure very variations caused by the shock wave produce a loud burst of the sound called Sonic Boom. तो ये Sonic Boom का पूरा का पूरा डेफिनेशन है, क्योंकि स्पीड बहुत ज्यादा है इसकी वजह से वहां पर बहुत ही लाउड Sound क्रिएट होता है, प्रेशर काफी ज्यादा होता है, उसी प्रेशर, उसी ज्यादा प्रेशर की वजह से वहां पर Sonic Boom क्रिएट होता है, एक लाउड बर्स्ट ऑफ Sound होता है। और इस तरह के फाइटर जेट अगर किसी बिल्डिंग के ऊपर से निकल जाए तो उस बिल्डिंग में जितने कांच वांच लगे होते हैं भाई साहब सब फूट जाते हैं। इसी को Sonic Boom कहा जाता है। इसके बाद बेटा Reflection Of Sound की बात कर रहे हैं, यानी Sound का भी लाइट की तरह रिफ्लेक्शन होता है। जिस तरह से ना लाइट आती है टकराकर वापस चली जाती है, बिल्कुल वैसे ही Sound का भी रिफ्लेक्शन होता है। ठीक है, Sound भी आएगा, किसी मीडियम से टकराएगा, वापस चला जाएगा। So bouncing back of the sound whenever it is incident on any hard surface is known as reflection of sound. Reflection जो है वो जनरली हार्ड सरफेस से बढ़िया होता है, सॉफ्ट सरफेस में रिफ्लेक्शन कम होता है, जबकि सॉफ्ट सरफेस या पोरस जो सब्सटेंसेस होते हैं वो Sound को एब्जॉर्ब करने की कोशिश करते हैं। जैसे कोई फोम है, फोम क्या करेगा, Sound को एब्जॉर्ब करने की कोशिश करेगा, लेकिन कोई हार्ड सरफेस है, कोई दीवार है, कोई लकड़ी है, कोई मेज है तो वो हमेशा Sound को रिफ्लेक्ट करने की कोशिश करेगी। कोई पर्दा है, सॉफ्ट है, एब्जॉर्ब करने की कोशिश करेगा, राइट है। तो कुछ एब्जॉर्बर्स ऑफ Sound भी होते हैं, कुछ रिफ्लेक्टर्स ऑफ Sound भी होते हैं। तो फिलहाल रिफ्लेक्शन का मतलब क्या है? Bouncing back of the sound whenever it is strike on a hard surface is called reflection of the sound waves, है ना। Hard and solid surfaces are best for the, uh, reflection. For example, sound is reflected well from the hard surfaces like wall, metal sheet, hardwood या फिर क्लिफ, ठीक है। इन जगहों से Sound जो है वो बढ़िया सा रिफ्लेक्शन शो करता है। उसके बाद तुम्हें बता रहे हैं लॉज ऑफ रिफ्लेक्शन क्या है भाई साहब। Incident sound wave, reflected sound wave and normal at the point of incidence. Sir इसका मतलब क्या है, सुनो ध्यान से सुनो। ये मान लो वो हार्ड सरफेस है, ये मान लो वो हार्ड सरफेस है जिसके ऊपर Sound इंसिडेंट होने वाला है। This is that hard surface, ठीक है। और इस हार्ड सरफेस पर जिस पॉइंट पर Sound आ रहा है उस पॉइंट पर मैंने एक परपेंडिकुलर बनाया। तो ये जो पॉइंट है बेटा ये कहलाता है पॉइंट ऑफ इंसिडेंस। ये पॉइंट क्या कहलाता है? Point of incidence. इसी पॉइंट पर Sound अभी आएगा, ठीक है। तो इस पॉइंट पर हम लोगों ने सरफेस के जो परपेंडिकुलर बनाया है इस लाइन को नॉर्मल कहा जाता है। इसी लाइन को क्या बोलते हैं? नॉर्मल नाम दिया जाता है। अब जरा आप चेक करिए, ये कोई एक Sound आया है, ठीक, ये इंसिडेंट Sound है। This is, we can write incident sound, incident sound, ये इंसिडेंट Sound है और यहां से वो Sound देखो कुछ इस तरीके से रिफ्लेक्ट हो जाएगा। So this is reflected sound, this is reflected sound. तो कुछ इंसिडेंट Sound है, कुछ रिफ्लेक्टेड Sound है, ये नॉर्मल है। तो सबसे पहला लॉ मैंने आपको क्या बताया, रिफ्लेक्शन का पहला नियम कहता है incident sound, normal at the point of incidence and reflected sound all lies in the same plane. Incident, normal, reflected sound, ये सभी सेम प्लेन पर होते हैं। इन सभी का जो प्लेन है वो सेम होता है, they are at same plane, ठीक है। दूसरा नियम बेटा मैंने आपको बताया, ये जो एंगल ऑफ इंसिडेंस है, एंगल ऑफ इंसिडेंस मतलब इंसिडेंट Sound और नॉर्मल के बीच का ये जो एंगल है, ठीक है, और ये जो एंगल ऑफ रिफ्लेक्शन है that is normal और रिफ्लेक्टेड Sound के बीच का जो एंगल है, ये दोनों एंगल्स भी आपस में बराबर होते हैं, right. So angle of incidence and angle of reflection both are equal to each other. ये दो लॉज ऑफ रिफ्लेक्शन यहां पर लिखे हुए हैं और Reflection Of Sound का हम लोग बहुत ज्यादा यूज करते हैं कुछ ऐसी डिवाइसेस में जिसका नाम है जैसे मेगाफोन, आपने सुना होगा ना, वो बोल रहे होते हैं उस तरीके से लगाकर। बल्ब हॉर्न होता है, उसको दबाओ तो आवाज निकलती है। स्टेथोस्कोप होता है, डॉक्टर साहब लिए रहते हैं। Sound बोर्ड्स भी होते हैं जो कि Sound बजाने जाने के काम आता है, आपको पता होगा, राइट। इन सभी में Reflection Of Sound का ही कॉन्सेप्ट बेटा यूज हो रहा है।
इसके बाद है सर इको क्या चीज होती है। Reflection Of Sound का एक बहुत ही प्यारा सा एग्जांपल है जिसको इको बोलते हैं हम लोग। इको मतलब आप किसी पहाड़ी पर जाओ, वहां पर जाकर अपना नाम चिल्लाओ, जैसे ही आप अपना नाम बोलोगे वो नाम बार बार दो तीन बार रिपीट हो रहा होगा। इसी रेपिटेशन ऑफ Sound को due to reflection of sound हम लोग इको कहते हैं। What is echo? So echo simply means reflection of the sound due to its repetition, है ना, या repetition of the sound due to its reflection from the surface is known as echo. Echo कराने के लिए देखो मिनिमम रिक्वायरमेंट क्या है। अब हम लोग अपनी आवाज को, जैसे हमने अपना नाम बोला, ठीक, वही नाम रिपीट होकर अगर हमें सुनाई पड़ रहा है तो एक बार हमने बोला होगा, वो Sound गया होगा, टकरा कर वापस आया होगा, तभी तो हमने सुनाई पड़ रहा है, राइट। तो दो साउंड्स के बीच में मिनिमम वन बाई टेन सेकेंड का गैप होना चाहिए बेटा, तभी हमारे कान उसको सेपरेटली समझ पाएंगे, अदरवाइज हम उसको समझ नहीं पाएंगे। यानी मैंने बोला, एक वर्ड आपके कान में गया, अगला जो वर्ड मैं बोल रहा हूं, इन दोनों वर्ड्स के बीच में मिनिमम एक बटे दस सेकंड का टाइम इंटरवल होना चाहिए, वरना आपका कान उसको आइडेंटिफाई नहीं कर पाएगा, right. So calculation of minimum distance अगर मैं आपको बताऊं तो भैया ये भाई साहब बोल रहे हैं ये दीवार है, यहां से रिफ्लेक्ट होगा, ये बोलेंगे Sound आएगा, टकरा कर वापस जाएगा, इतने में मिनिमम वन बाई टेन सेकेंड का ड्यूरेशन होना चाहिए। तो जरा चेक करो, स्पीड ऑफ Sound जो है that is equal to distance travelled by the sound upon time taken, है ना। स्पीड ऑफ Sound कितना होता है, तो स्पीड ऑफ Sound अभी हम लोगों ने देखा कि सर अगर रूम टेम्परेचर मान लें, सर मान लो 20 डिग्री सेल्सियस पे बात कर रहे हैं यार, राइट, यानी कि एट 20 डिग्री सेल्सियस, भाई देखो पहाड़ी के ऊपर अगर कहीं पर रिपीट करा रहे हो तो लगभग 20 डिग्री तो होगा टेम्परेचर। 20 डिग्री अगर मैं मान लूं तो 344 मीटर पर सेकंड Sound की स्पीड है। डिस्टेंस अपने को नहीं पता बट टाइम पता है, वो टाइम है वन बाई टेन सेकेंड के बराबर। तो मेरे प्यारे बच्चों यहां से डिस्टेंस अगर निकालोगे तो that will be 344 multiplied by one by ten, यानी कि this distance will become 34.4 metres. यानी कि इको फॉर्म होने के लिए, इको फॉर्म होने के लिए, आवाज रिपीट करने के लिए Sound को यहां से आना पड़ेगा, टकरा कर वापस जाना पड़ेगा, और इतने में टाइम लगना चाहिए मिनिमम वन बाई टेन सेकेंड का, और डिस्टेंस कितना कवर हो जाना चाहिए मिनिमम 34.4 मीटर का। 34.4 मीटर का मिनिमम डिस्टेंस कवर हो जाना चाहिए। इसका मतलब इसका आधा डिस्टेंस, इसका आधा कितना होगा 17.2 मीटर। 17.2 मीटर आने में, 17.2 मीटर जाने में, और टाइम कितना लगा होगा वन बाई टेन सेकेंड्स के बराबर, राइट। ये इको होता है, यानी इको प्रोड्यूस होने के लिए मिनिमम डिस्टेंस कितना होना चाहिए। 20 डिग्री सेल्सियस पर अगर आप बात कर रहे हैं 20 डिग्री सेल्सियस पर अगर आप बात कर रहे हैं तो इको प्रोड्यूस होने के लिए मिनिमम डिस्टेंस कितना है? 17.2 मीटर के बराबर। देख लो 34.4 का क्या किया गया, आधा किया गया, तो 17.2 मीटर आया। यानी कि अगर आपका जो रूम है वो 17.2 मीटर्स लंबाई का हो जाए तो वो रूम कहां, वो हॉल बन जाएगा। अगर एक बड़ा सा हॉल हो और उस हॉल पूरा खाली हॉल है, वहां पे जाकर आप अपना नाम लो तो आपको भी फील होता होगा कि सर वहां पे आवाज जो है कुछ कुछ रिपीट हो रही है। इवन सर रिपीट तो पूरी नहीं हो पाती, लेकिन एक गूंज वहां पर डेवलप होती है। तो वो जो गूंज होती है उस गूंज का मतलब है वहां पर साउंड कई बार रिफ्लेक्ट हो रहा है। तो उसको अभी आगे पढ़ेंगे, उसको Reverberation बोलते हैं। लेकिन पहाड़ी पर जाकर आप अपना नाम लेंगे अगर, तो नाम पूरा पूरा रिपीट होगा। जैसे आपने अपना नाम लिया मान लो वहां पर, है ना, मान लो आपने नाम लिया काजल, ठीक है, तो काजल बोला तो उधर से भी काजल काजल काजल, एक दो बार आवाज रिपीट होगी। एकता कपूर के सीरियल में भी ऐसा होता है ना, एक बार किसी ने बोला काजल तो काजल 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 तीन बार रिपीट करके दिखाते हैं, बिल्कुल उसी तरीके से। <laughs> तो यहां पर भी इको होता है, हालांकि इको में जनरली एक बार दो बार जो है साउंड रिफ्लेक्ट हो रहा होता है। अब इस स्लाइड में मैंने आपको यह बताया है कि यार अगर आप टेम्परेचर बढ़ाओगे तो साउंड की स्पीड बढ़ेगी, ऑब्वियस है, है ना। यानी कि हॉट डेज की अगर मैं बात कर रहा हूं तो हॉट डेज में क्योंकि टेम्परेचर ज्यादा होता है, साउंड की स्पीड ज्यादा होती है, तो उसको डिस्टेंस कम ट्रेवल करना पड़ेगा, यानी कि यही इको हमें जल्दी सुनाई पड़ेगा। तो echo will be heard sooner in hotter days in comparison to cold days. तो यहां पर लिखा हुआ है this distance will change with temperature. ये डिस्टेंस जो है वो टेम्परेचर के साथ चेंज हो जाएगा क्योंकि साउंड की स्पीड टेम्परेचर के साथ चेंज होती है। So echo is heard sooner on hot days in comparison to cold days. ठीक है, हॉट डेज में जो इको है वो जल्दी सुनाई पड़ेगा in comparison to cold days. जरा एक प्यारा सा question आपके सामने है, जरा देखिए question में क्या कहा जा रहा है। question में कह रहे हैं man claps his hand near a mountain and heard the echo after four second. चार सेकंड के बाद उसको इको सुनाई पड़ा। इस जगह पर अगर मैन है, यहां पर अगर मैन है और यहां पर मान लो वो माउंटेन है जिसकी वो बात की जा रही है, ठीक, ये माउंटेन है, यहां पर बेटा मैन है, तो यहां से आवाज गई होगी माउंटेन से टकरा कर बेटा, फिर वो वापस भी लौट करके आई होगी। तो जाने में और आने में जो टोटल टाइम लगा है वो टोटल टाइम कितना है, फोर सेकंड्स के बराबर, चार सेकंड के बराबर जाने में और आने में टाइम लगा है। ठीक है, if the speed of the sound under these conditions is 330 meter per second, calculate the distance of the mountain from the man. कह रहे हैं माउंटेन का जो डिस्टेंस है वो मैन से आप बता दीजिए कि वो डिस्टेंस आखिर कितना हो जाएगा, राइट है। तो हाँ जी, तो देखो आवाज का जाना और लौट कर आना इतने पूरे में बेटा 4 सेकंड का टाइम लग गया है। तो कह रहे हैं if the speed of the sound under these conditions is 330 metre per second, speed of sound अगर 330 मीटर पर सेकंड है तो आपसे कह रहे हैं calculate the distance of the mountain from the man. आपको ये डिस्टेंस बेटा बताना है कि उस मैन और उस माउंटेन के बीच का आखिर डिस्टेंस कितना होने वाला है, राइट। अब एक चीज सोचो बेटा, आवाज यहाँ से यहाँ गई है, फिर यहाँ से लौट कर आई है और टोटल टाइम बेटा कितना लग गया है, 4 सेकंड के बराबर, यानी कि time taken for man to mountain, है ना, यानी कि time taken, time taken to move from man to mountain, man से माउंटेन तक आवाज को जाने में कितना टाइम लगा है, that will be half of this time. Total अगर 4 सेकंड लगा है तो बेटा 4 का आधा 2 सेकंड उसको लगा होगा मैन से माउंटेन तक जाने में, और 2 सेकंड लगा होगा वापस आने में, ठीक है। तो भैया स्पीड जो होती है, स्पीड ऑफ Sound जो है वो डिस्टेंस अपॉन टाइम के बराबर है। डिस्टेंस हमें निकालना है, that will be speed of time, speed of sound multiplied by time. तो स्पीड ऑफ Sound कितना है बेटा, 330 मीटर पर सेकंड। टाइम कितना लगा है, 2 सेकंड का, तो वैल्यू कितनी हो गई, डिस्टेंस कितनी हो गई, 660 मीटर के बराबर। यानी कि मैन और माउंटेन के बीच का जो डिस्टेंस है वो डिस्टेंस बेटा 660, 660 मीटर्स के बराबर हो जाएगा, ठीक है। It is one of the good questions, important question है, आप लोगों से बेटा पूछा जा सकता है, राइट। अगला जो टॉपिक है बेटा वो हम लोग का है Reverberation. Reverberation का मतलब होता है जो गूंज आपको सुनाई पड़ती है, जिसकी अभी मैं आपसे बात कर रहा था कि किसी बड़े से हॉल में जाकर के अगर आप अपना नाम बोलते हो या कोई भी चीज आप बोल रहे हो तो वहाँ पर आवाज के मल्टीपल रिफ्लेक्शंस होते हैं, बार-बार आपको आवाज सुनाई पड़ती है, एक थोड़ा सा गूंज टाइप का एक बेस स्ट्रांग वहाँ पर हो रहा होता है, उसी फीलिंग को, है ना, उसी को बेटा हम लोग Reverberation का नाम देते हैं। So persistence of the sound in big hall due to repeated reflection from the walls, right? Persistence of sound कारण क्या है, ड्यू टू रिपीटेड रिफ्लेक्शन, यानी कि multiple reflection of the sound हो रहा होता है, क्योंकि अगर एक बड़ा सा हॉल है, खाली है, जो भी मैंने बोला तो वो ऊपर से भी रिफ्लेक्ट होकर नीचे आएगा, सामने से भी रिफ्लेक्ट होकर के आएगा, नीचे से भी रिफ्लेक्ट होकर के आ रहा होगा, तो वहाँ पर एक गूंज आपको सुनाई पड़ती है, उसी गूंज को मेरे प्यारे बच्चों हम लोग Reverberation का नाम दे रहे होते हैं। देखो अगर थोड़ा सा Reverberation है, शॉर्ट Reverberation है, तो वो डिजायरेबल होता है, क्योंकि अगर हम लोग किसी म्यूजिक सुनने गए हैं, कोई कंसर्ट हॉल है, कोई बढ़िया सिंगर परफॉर्म कर रहा है, तो वहाँ पर ये जो गूंज होती है ना वो एक बढ़िया धमक, एक बेस क्रिएट करती है। लेकिन अगर यही Reverberation काफी ज्यादा हो जाएगा तो ये Sound को बेटा ब्लर्ड कर देगा, डिस्टॉर्टेड कर देगा, या फिर आप कह सकते हो कंफ्यूजिंग कर देगा।
इसलिए जो रिवर्बरेशन है वो शॉर्ट रिवर्बरेशन हो तभी डिजायरेबल है, बहुत लॉन्ग रिवर्बरेशन जो है वो डिजायरेबल नहीं होता है, राइट। Reverberation को रोकने के लिए हम क्या-क्या कर सकते हैं? We can use sound absorbing materials. हम लोग sound एब्जॉर्बिंग मटेरियल, रिफ्लेक्टिंग नहीं, एब्जॉर्बिंग मटेरियल्स को हम लोग यूज कर सकते हैं, राइट, क्योंकि रिफ्लेक्शन को ही तो रोकना है। आप कारपेट्स का यूज कर सकते हो फ्लोर पर, आप हैवी कर्टन लगा सकते हैं, है ना। ये सब सभी क्या करेंगे, ये Sound को एब्जॉर्ब करने की कोशिश करेंगे, तो Sound का मल्टीपल रिफ्लेक्शन नहीं होगा। कि भाई जैसे मैंने बोला, अब ये आवाज गई मान लो किसी ऐसे कर्टन पर गई तो कर्टन ने एब्जॉर्ब कर लिया, रिफ्लेक्शन का काम ही नहीं किया, ठीक है। ऐसे कारपेट भी एब्जॉर्ब करने की कोशिश करेगा, यानी कि आपका जो सराउंडिंग है अगर वो Sound को एब्जॉर्ब करने की कोशिश करेगा मेरे प्यारे बच्चों, तो यहां पर रिवर्बरेशन या गूंज जैसी कोई चीज आपको सुनाई नहीं पड़ेगी। जैसा कि इस समय जो मेरी आवाज है या पूरे लेक्चर के दौरान जो मेरी वॉइस आपको आ रही होगी उसमें कोई ऐसा इको या रिवर्बरेशन नहीं होगा, जबकि यहां भी लगभग लगभग पूरा रूम खाली ही है, ठीक है। लेकिन इसके लिए हम लोगों ने क्या कर रखा है, यहाँ पर Sound एब्जॉर्बर्स लगा रखे हैं। ये पूरा का पूरा स्टूडियो कमर्शियली इसी तरीके से बनाया जाता है कि जो भी Sound हो उसका रिफ्लेक्शन नहीं होना चाहिए, Sound को एब्जॉर्ब कर लिया जाए, कोई रिफ्लेक्शन ना हो, राइट। चलिए, frequency range for hearing in humans. तो अभी एक question के दौरान मैंने कहा था कि फ्रीक्वेंसी अगर 20,000 हर्ट्ज से ऊपर है तो वो अल्ट्रासाउंड कहलाती है। तो मेरे प्यारे बच्चों यहां पर हम लोग को उसी चीज की बात करनी है कि अगर फ्रीक्वेंसी बेटा 20 हर्ट्ज से कम है, 20 हर्ट्ज से अगर फ्रीक्वेंसी कम होती है तो इस तरह के Sound को हम लोग इंफ्रा Sound बोलते हैं। That is known as infrasound, या इसी को इंफ्रासोनिक Sound भी कहा जा सकता है। अगर यही फ्रीक्वेंसी आपकी 20,000 हर्ट्ज से कम हो और 20 हर्ट्ज से ज्यादा हो, राइट, 20 हर्ट्ज से ज्यादा हो, 20 हर्ट्ज से ज्यादा हो और 20,000 हर्ट्ज से कम हो, तो इसी को हम लोग ऑडिबल Sound कहते हैं। ऐसा Sound हम लोग सुन सकते हैं, ठीक है, ये ऑडिबल रेंज में बेटा आ जाता है। लेकिन अगर यही फ्रीक्वेंसी 20,000 हर्ट्ज से ज्यादा है तो ऐसे में इसको अल्ट्रासाउंड कहा जाता है, ठीक है। तो Sound के तीन टाइप हो गए on the basis of its frequency, right, that is infrasound, audible sound और अल्ट्रासाउंड। इंफ्रासाउंड को भी हम लोग सुन नहीं सकते, अल्ट्रासाउंड को भी हम लोग सुन नहीं सकते हैं। अब मैटर ये है कि सर आखिर कौन है जो अल्ट्रासाउंड प्रोड्यूस करेगा और कौन है सर जो इंफ्रासाउंड क्रिएट, क्रिएट करेगा। बेटा इंफ्रासाउंड या इंफ्रासोनिक Sound वही ऑब्जेक्ट्स क्रिएट कर सकते हैं जिनकी फ्रीक्वेंसी 20 हर्ट्ज से कम है, यानी कि जो बहुत ही हैवी होंगे, बल्कि होंगे, एलिफेंट टाइप के होंगे, या एलिफेंट की ही बात कर लो, एलिफेंट हो गया, कोई भी राइनोसेरोस हो गए, इस तरह के जो हैवी, जो बड़े जानवर होते हैं, वेल मछली हो गई, ठीक है, जिनका मास इतना ज्यादा है कि वो बहुत ज्यादा फ्रीक्वेंसी वो क्रिएट नहीं कर सकते हैं, तो ऐसे में वो इंफ्रासाउंड क्रिएट कर रहे होते हैं, ठीक है। या अर्थक्वेक की मैं बात करूं, अर्थक्वेक में भी आपको इंफ्रासाउंड ही सुनाई पड़ता है।
मतलब हम लोग को तो सुनाई नहीं पड़ता है, इंफ्रासाउंड जनरेट होता है, ठीक है। इसी तरीके से वेल मछली हो गई, एलिफेंट हो गया, राइनोसेरोसेस हो गए, तो ये सभी क्या करते हैं, ये सभी क्या करते हैं, ये इंफ्रासाउंड क्रिएट करने का काम करते हैं। जबकि ऑडिबल में हम लोग आ गए यानी 20 से 20,000 हर्ट्ज के बीच में, ठीक है। लेकिन अगर मैं 20,000 हर्ट्ज के ऊपर की बात करूं तो जैसे डॉग्स होते हैं ना, तो वो अल्ट्रासाउंड को सुन सकते हैं क्योंकि वो 20,000 हर्ट्ज के ऊपर लगभग 50,000 हर्ट्ज तक डॉग जो है वो सुन सकता है। बिल्कुल इसी तरीके से देखो लिखा भी हुआ है अप टू 50,000 हर्ट्ज डॉग जो है वो सुन सकता है। यही कारण है कि डॉग को हम लोग डिटेक्टिव वर्क में भी यूज कर लेते हैं। आपने देखा होगा मूवी में ना कि कहीं मर्डर हुआ तो भैया डॉग लेकर के पुलिस वाले चले गए, वहां पर वो डॉग जो है सूंघ सूंघ करके पता कर रहा है। तो अल्टीमेटली वहां पर वो अल्ट्रासाउंड, क्योंकि वो बहुत हाई फ्रीक्वेंसी को भी ऑब्जर्व कर लेता है, इसलिए बेटा उसको हम लोग यूज कर लेते हैं। इसी तरीके से चमगादड़ हो गया, मंकी है, deer, cat, dolphin, porpoises, leopard, ये सारे ही जानवर ऐसे हैं जो अल्ट्रासोनिक Sound क्रिएट करते हैं। चमगादड़ की मैं बात करूं तो चमगादड़ लगभग 1,20,000 हर्ट्ज तक का Sound प्रोड्यूस भी करता है और सुन भी सकता है, डिटेक्ट भी कर सकता है। और इसकी ये जो प्रॉपर्टी है ना, ये प्रॉपर्टी इसको शिकार करने में बहुत ज्यादा हेल्प करती है। आपको पता है चमगादड़ जो है रात के समय में भी शिकार कर लेता है, रात में जब लाइट नहीं है, ठीक है, तो उसको दिखाई नहीं पड़ना चाहिए, तो ये देखता ही नहीं है भाई साहब। इसकी बॉडी में एक ट्रांसमीटर लगा होता है जो कि अल्ट्रासाउंड इमिट करता है और एक रिसीवर भी लगा होता है जो अल्ट्रासाउंड को कैच करता है, यानी रिसीव करता है। तो ये जनरली क्या करेगा, ये अल्ट्रासाउंड इमिट करेगा, अल्ट्रासाउंड गया, टकरा कर कहीं से वापस आया, ठीक है। अगर सोचो आपके सामने शिकार है, मैंने अल्ट्रासाउंड भेजा तो उससे टकरा कर जस्ट वापस जल्दी आ जाएगा। अगर अल्ट्रासाउंड जल्दी वापस आ गया, ठीक है, तो इसको अंदाजा लग जाता है कि भाई इस जगह पर कोई ना कोई चीज जरूर है, कोई ना कोई है जिसने अल्ट्रासाउंड को रिफ्लेक्ट किया है। और सोचो अगर यहां कुछ भी ना होता तो वही अल्ट्रासाउंड और आगे तक जाता बेटा, फिर लौट करके आ रहा होता, तो उसको आने में टाइम ज्यादा लग रहा होता। तो ये जो सिस्टम है ना, ये इमिटर और कलेक्टर वाला ये जो सिस्टम है, ये इसकी बॉडी में नेचुरल है, ये इनबिल्ट है, ये प्रॉपर्टी इसको ऊपर वाले ने ऑलरेडी दे रखी है, ठीक है। तो ध्यान रखिएगा वो अल्ट्रासाउंड क्रिएट करता है। तो भाई अल्ट्रासाउंड क्या है? Sound having too high frequency, ऐसा Sound जिसकी फ्रीक्वेंसी बहुत ज्यादा है, 20,000 हर्ट्ज से ज्यादा फ्रीक्वेंसी है, जिसको हम लोग ह्यूमन बींग्स जिसको सुन नहीं सकते, समझ नहीं सकते हैं, लेकिन क्योंकि फ्रीक्वेंसी बहुत ज्यादा है इसलिए इस Sound में एनर्जी बहुत ज्यादा है, इस Sound की पेनिट्रेशन पावर बेटा बहुत ज्यादा होती है, इसीलिए अल्ट्रासाउंड का यूज आपने सुना होगा मेडिकल पर्पज में बहुत ज्यादा किया जाता है। Ultrasound is reflected just like ordinary sound waves and produce echo, यानी कि ये भी जो है रिफ्लेक्शन इनमें भी होता है, ये भी इको प्रोड्यूस करता है, लेकिन वो इको हम लोगों को सुनाई नहीं पड़ता है। But echo produced by the ultrasound can not be heard by our ears, they can only be detected by some special equipments. कुछ स्पेशल इक्विपमेंट्स होते हैं, जैसे अल्ट्रासाउंड की पूरी मशीन होती है, उसको यूज किया जाता है मेडिकल पर्पज में। So due to its very high frequency ultrasound has much greater penetrating power. Penetrating power मतलब ये हम लोग के इस चमड़े को, इस फ्लैश को पार करके अंदर तक पहुंच जाता है और अंदर के जो बॉडी ऑर्गन्स हैं उनके बारे में इंफॉर्मेशन हम लोग को मिल जाती है, ठीक है। So, uh, it can be used to detect object under sea and organs inside the human body. हम लोग की बॉडी के अंदर जो ऑर्गन्स हैं ये उनको भी चेक करने का काम हम लोग इस अल्ट्रासाउंड के थ्रू कर सकते हैं। अल्ट्रासाउंड के बेटा एप्लीकेशंस देखो क्या है। सबसे पहला एप्लीकेशन है, it is used in industry for detecting flaws in the metal blocks without damaging them. Metal blocks में कोई कमी है, कहीं खुरदुरा रह गया, स्मूथ नहीं है, इस चीज को पता करने का काम हम लोग कर सकते हैं using ultrasound. Ultrasound is used in industry to clean hard to reach part of the object such as spiral tubes, odd shaped machines and electronic components. देखो होता क्या है, क्योंकि अल्ट्रासाउंड की बेटा फ्रीक्वेंसी बहुत ज्यादा है तो इसके अंदर एनर्जी ज्यादा है, पेनिट्रेशन पावर इसके अंदर ज्यादा होती है, तो किसी भी मशीन के अंदर कोई ऐसा पार्ट है जहां पर भाई हाथ नहीं पहुंच सकता, कोई कपड़ा नहीं पहुंच सकता, कोई चीज नहीं पहुंच सकती जिससे सफाई हो सके, तो उसमें अल्ट्रासाउंड भेजा जाता है। अल्ट्रासाउंड रिफ्लेक्ट होते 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 वहां जाएगा तो उस जगह पर जब स्ट्राइक करेगा तो कुछ गंदगी होगी तो साफ हो सकता है। Ultrasound is used to investigate the internal organs of the human body, ठीक है। तो मेडिकल पर्पस में आ गए भाई, जिसमें सबसे ज्यादा अल्ट्रासाउंड का यूज किया जाता है, जैसे liver, gall bladder, pancreas, kidney, uterus, heart, इन सभी के लिए अल्ट्रासाउंड जो है परफॉर्म करते हैं। Ultrasound scans are used to monitor use to monitor development of the foetus, यानी कि अनबॉर्न बेबी, यानी प्रेग्नेंट वुमेन, प्रेग्नेंट लेडी जो होती है उनका अल्ट्रासाउंड बीच-बीच में हर दो तीन महीने में किया जाता है ताकि पता चले कि जो अंदर अनबॉर्न बेबी है उसका डेवलपमेंट कैसा हो रहा है, राइट। नेक्स्ट है बेटा ultrasound is used to break kidney stones. Kidney में जो स्टोन्स होते हैं उनको ब्रेक करने के लिए भी इसका यूज कर लिया जाता है अल्ट्रासाउंड का। Ultrasound is used in sonar apparatus to measure depth of the ocean. किसी भी समुद्र की गहराई को नापने के लिए, या समुद्र के अंदर कोई सबमरीन तो नहीं है, कोई प्लेन डूब तो नहीं गया है, कोई दुश्मन का कोई सबमरीन तो नहीं है, ये पता करने के लिए एक सोनार अपरेटस होता है, उसमें भी सारा खेल किसका है, सारा का सारा खेल इसी अल्ट्रासाउंड का है। सर ये सोनार क्या होता है? सोनार का जो फुल फॉर्म होता है that is sound, देखो एस ओ से बना Sound, एन से बना नेविगेशन, तो Sound नेविगेशन, ए से बना एंड, आर से बना रेंजिंग, तो Sound नेविगेशन एंड रेंजिंग ये इसका फुल फॉर्म होता है। Sound navigation and ranging, sound navigation and ranging, ये इसका फुल फॉर्म होता है सोनार का, आप लोगों को पता होना चाहिए। तो अब उसी सोनार की बात कर रहे हैं बेटा। सोनार का फुल फॉर्म है sound navigation and ranging. Sonar is an apparatus which is used to find Use to find the depth of the sea और to locate the under water things like shoals of fish, shipwrecks और एनिमी सबमरीन। यानी कि समुद्र के अंदर क्या है इसको पता करने के लिए सोनार एपरेटस का यूज बेटा कर लिया जाता है। और मैं आपको बताऊं, सोनार एपरेटस में भी जैसे चमगादड़ के अंदर दो होते हैं ना, एक ट्रांसमीटर एक रिसीवर, बिल्कुल वैसे ही सोनार एपरेटस में भी बेटा एक ट्रांसमीटर होता है और एक रिसीवर होता है। ट्रांसमीटर का काम है अल्ट्रासाउंड इमिट करना, रिसीवर का काम है उस अल्ट्रासाउंड को कैच करना, ठीक है। तो ये देखो यहां पर एक डायग्राम है, सोनार एपरेटस दिखा रहे हैं। बड़ा सा एक शिप होता है, उसी शिप में देखो एक जगह यहां पर एक ट्रांसमीटर है। ट्रांसमीटर को ही हम लोग ट्रांसड्यूसर भी कहते हैं। ट्रांसमीटर का ही एक नाम ट्रांसड्यूसर भी होता है। ट्रांसमीटर या ट्रांसड्यूसर दोनों एक ही नाम है, ठीक है। और एक यहां पर बेटा रिसीवर लगा होता है। अब होता क्या है, यहां से हम लोग एक अल्ट्रासाउंड भेजेंगे, वो अल्ट्रासाउंड सबसे नीचे तक जाएगा, समुद्र की एकदम डेप्थ तक, वहां से टकराकर ये वापस आ जाएगा, ठीक है। लेकिन इसके लिए होता क्या है कि जाने में जितना समय बेटा लगेगा, मान लो इसको जाने में टी टाइम लगा, तो वही टी टाइम इसको वापस आने में भी लग जाएगा, और टोटल टाइम जो होगा that will become two T, ठीक है। टी टाइम नीचे जाने में, टी टाइम वापस ऊपर आने में। तो यहां से जैसे कोई अल्ट्रासाउंड हमने भेजा, ठीक है, मान लो अल्ट्रासाउंड दो मिनट के बाद लौट करके आया, तो हम अंदाजा लगा लेंगे कि भाई एक मिनट जाने में लगा होगा, एक मिनट आने में लगा होगा, तो इसका मतलब एक तरफ का टाइम तुम्हें मिल जाएगा, that will be half of the total time, right. एक मिनट का समय लगा यहां से यहां तक जाने में। Sound की स्पीड पानी के अंदर हम लोग को पता है भाई, मान लो पंद्रह सौ मीटर पर सेकंड होती है, ठीक है, स्पीड पता है बेटा, टाइम पता है, तो क्या हम लोग डिस्टेंस निकाल सकते हैं, क्या हम लोग समुद्र की गहराई निकाल सकते हैं। इस कॉन्सेप्ट का यूज करके हम लोग किसी भी समुद्र की गहराई का अंदाजा लगा लेते हैं, ठीक है। बाकी हाँ, एक बात जरूरी है कि जब ये यहां से जाए तो इसके रास्ते में कोई चीज नहीं होनी चाहिए, इसीलिए केवल एक अल्ट्रासाउंड नहीं भेजा जाता, कई सारे अल्ट्रासाउंड भेजे जाते हैं। फिर जो भी रीडिंग्स आती है उनका एवरेज लिया जाता है ताकि एक अंदाजा लग जाए ठीक ठाक कि भाई सौ दो सौ अल्ट्रासाउंड आपने भेजे, सौ दो सौ में से सत्तर अस्सी जल्दी आ जाएंगे, कुछ देर से आएंगे, तो अल्टीमेटली उनके हिसाब से फिर पूरा कैलकुलेशन किया जाता है। So sonar device measures the time. Sonar क्या करता है? It measures the time taken by ultrasonic sound pulse to travel from the ship to bottom of the sea and back to the ship. यानी कि आप क्या करोगे, आप यहां से अल्ट्रासाउंड भेजोगे सबसे नीचे तक और अल्ट्रासाउंड वहां से टकराकर वापस लौट करके आ जाएगा रिसीवर तक। In other words, sonar measures the time taken by the echo to return to the ship. यानी कि ये जो इको है ये कितने समय में लौट कर आ रहा है। भाई इको क्या है? रिफ्लेक्शन। तो यहां भी तो यही हो रहा है ना बेटा, Sound आया, रिफ्लेक्ट होकर वापस गया, यही तो इको कहलाता है। तो इस इको में कितना टाइम लगा, इसी टाइम को मेजर करने का काम करता है ये सोनार डिवाइस। जब टाइम मिल जाएगा, स्पीड पता ही है भाई साहब, तो हमें डिस्टेंस भी मिल जाएगी, right. Half of this time, बहुत ध्यान से देखिएगा, मैं पहले ही समझा चुका हूं, इसी टाइम का आधा टाइम है एक तरफ का, gives the time taken by the ultrasonic sound to travel from ship to bottom of the sea. ठीक है, शिप से, शिप से समुद्र की गहराई तक जाने का ये जो टाइम है, एक तरफ का टाइम मेरे प्यारे बच्चों हमें पता चल जाता है। अब यहां पर आ जाइए जरा question की बात करते हैं। question में देखो हमसे क्या कह रहे हैं, कह रहे हैं sonar device attached to the ship sends ultrasonic waves in a sea, in a sea. Uh, these waves are reflected from the bottom of the sea. If ultrasonic wave takes four second, four seconds to travel from ship to bottom of the sea and back to the ship in the form of echo. यानी कि भाई शिप से बॉटम तक गया, बॉटम से वापस शिप तक आया, इतना होने में चार सेकंड का टाइम लग गया है। तो बेटा एक तरफ का टाइम दो सेकंड हो जाएगा। What is the depth of the sea? कह रहे हैं स्पीड ऑफ the sound. तो स्पीड कितना है भैया sound का? पानी के अंदर sound की स्पीड लगभग पंद्रह सौ मीटर पर सेकंड होती है, वही गिवन भी है, ठीक है। और एक तरफ का जो टाइम हो जाएगा बेटा that will be four by two, यानी कि दो सेकंड हो जाएगा एक तरफ का टाइम। तो हम सबको पता है कि भाई स्पीड जो है वो डिस्टेंस अपॉन टाइम होती है, तो डिस्टेंस जो है बेटा वो speed of sound multiplied by time होगा। स्पीड ऑफ Sound जो है वो पंद्रह सौ मीटर है पर सेकंड है, टाइम लगा दो सेकंड का, तो टोटल उस समुद्र की जो डेप्थ है वो तीन हजार मीटर के बराबर हो गई, यानी कि तीन किलोमीटर के बराबर उस समुद्र की गहराई, उसकी डेप्थ हो गई। I hope आप सभी को बात समझ में आई होगी। मेरे प्यारे बच्चों, ये एक इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है और एक इंपॉर्टेंट question भी है, पूछा जा सकता है। अब इसके बाद किसी भी sound की कुछ कैरेक्टरिस्टिक्स होती हैं, उनकी बात करते हैं। तो बेटा sound में मेनली तीन कैरेक्टरिस्टिक्स हैं जो हमें अच्छे से पता होनी चाहिए। सबसे पहली कैरेक्टरिस्टिक है उस sound का लाउडनेस। लाउडनेस का मतलब होता है मैं कितनी एनर्जी से बोल रहा हूं। जैसे मैं इस तरीके से भी बोल सकता हूं जैसे मैं अभी बोल रहा हूं, और मैं इस तरीके से भी बोल सकता हूं जैसे मैं अभी बोल रहा हूं, है ना। दोनों साउंड्स में क्या डिफरेंस है? दोनों में क्या डिफरेंस है बेटा? दोनों sound में डिफरेंस है एनर्जी का। अगर मैं नॉर्मली बोल रहा हूं आराम से, है ना, तो एनर्जी ठीक ठाक मैं दे रहा हूं। लेकिन अगर मैं बहुत ही ज्यादा तेज बोल रहा हूं, बहुत ही एनर्जेटिक बोल रहा हूं, एनर्जी मैंने बढ़ा दिया है, तो इसको हम लोग बोलेंगे कि सर लाउडनेस बढ़ गया है। यानी कि बेटा लाउडनेस का सारा का सारा खेल किस चीज पर डिपेंडेंट है? एनर्जी पर। तो हम मैं यहां पे लिख रहा हूं loudness is directly proportional to energy. Loudness जो है वो एनर्जी के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है। जितनी ज्यादा एनर्जी होगी बेटा उतना ज्यादा लाउडनेस होगा। और एनर्जी जो होती है ना वो एम्पलीट्यूड के स्क्वायर के प्रोपोर्शनल होता है।
एनर्जी जो है वो एम्पलीट्यूड के स्क्वायर के प्रोपोर्शनल होता है। तो loudness is directly proportional to energy which is directly proportional to square of the amplitude. ठीक है, एम्पलीट्यूड Wave का जितना ज्यादा होगा बेटा उसके अंदर एनर्जी उतनी ज्यादा होगी और उसका लाउडनेस भी उतना ज्यादा होगा। तो जरा पढ़िए, loudness of the sound is measure of the sound energy, it is measure of the sound energy reaching in our ears per second. हम लोग के कान में कितनी एनर्जी पहुंच रही है एक सेकंड में, इसी को लाउडनेस हम लोग कहते हैं। Loudness depends on the amplitude. ठीक है, लाउडनेस जो है वो एम्पलीट्यूड पर डिपेंड करता है। तो आप कह सकते हो loudness is proportional to square of the amplitude. The loudness of the sound is measured in decibels. Loudness का जो यूनिट होता है बेटा वो डेसिबल होता है और उसका जो सिंबल है वो इस तरीके से होगा, स्मॉल डी कैपिटल बी। ये बात ध्यान रखना, ठीक। फिर अगली जो क्वालिटी होती है किसी भी Sound में बेटा वो होती है पिच। पिच जो होती है वो फ्रीक्वेंसी पर डिपेंड करती है। जैसे मेल वॉइस और फीमेल वॉइस में डिफरेंस है, आपको भी पता है। मेल वॉइस जो मैं बोल रहा हूं, फीमेल वॉइस जैसे आप समृद्धि मैम की आवाज देख लो, सान्या मैम की आवाज सुन लो या भारती मैम की आवाज सुन लो, जो भी आपकी और भी आपकी अपनी मदर की, अपने सिस्टर, किसी की भी वॉइस सुन लो, डिफरेंस आपको फील हो जाएगा। फादर की वॉइस और मदर की वॉइस में डिफरेंस होता है। वही डिफरेंस किसकी वजह से है? पिच की वजह से। So pitch is that characteristic of the sound by which we can distinguish between different sounds of the same loudness. जिस लाउडनेस पे मैं बोल रहा हूं उसी लाउडनेस पे मान लो एक टीचर, फीमेल टीचर भी पढ़ा रही है, सेम लाउडनेस है दोनों का, लेकिन आपको पता चल जाएगा ये शैलेंद्र सर की आवाज है और ये ये वाली मैम की आवाज है। क्लियर है? इसका मतलब मेरे प्यारे बच्चों पिच जो है वो फ्रीक्वेंसी पर डिपेंडेंट है। पिच जो है मेल और फीमेल वॉइस को डिफरेंशिएट करती है। और मैं आपको बता दूं फीमेल वॉइस में पिच ज्यादा होता है। फीमेल वॉइस जो नॉर्मली पतली होती है, ठीक है, उसमें पिच जो है हाई पिच होता है, हाई पिच होता है and pitch is directly proportional to frequency. तो it simply means female voice की जो फ्रीक्वेंसी है बेटा वो ज्यादा होती है, जबकि मेल वॉइस जो होती है वो लो पिच होता है, उसमें लो पिच होता है यानी कि लेस फ्रीक्वेंसी होती है। तो पिच का लेना देना किससे है? फ्रीक्वेंसी से होता है, ये बात ध्यान रखिएगा। और आखिरी जो चीज है that is quality. Quality को टिम्बर भी कहा जाता है। अब आप सोचो कि जैसे एक मान लो भैया लाउडनेस भी सेम है, पिच भी सेम है, दोनों सेम है, अब सर कैसे डिफरेंशिएट करेंगे सर? अब डिफरेंशिएट करने के लिए जो तीसरा फैक्टर आता है वो है क्वालिटी। जैसे कोई एक गाना चल रहा है, उसी गाने में सोनू निगम भी गा रहे हैं, उसी गाने में आतिफ असलम ने भी गाना गाया है, मान लो कोई ऐसा गाना हो, ठीक, तो आप इजीली पहचान जाते हो कि ये वाली आवाज सोनू निगम की है, ये वाली आवाज आतिफ असलम की है। इसका मतलब मेरे प्यारे बच्चों क्या हुआ? इसका मतलब ये है कि इन दोनों के अलावा भी कुछ है, कुछ क्वालिटी है। सोनू निगम के वॉइस की क्वालिटी अलग है, आतिफ असलम के वॉइस की क्वालिटी मेरे प्यारे बच्चों अलग है, राइट। सो क्वालिटी और timbre is that characteristic of the musical sound which enables us to distinguish between the sound of the same pitch and same loudness produced by different musical instruments और डिफरेंट सिंगर्स। यानी सेम लाउडनेस हो, सेम पिच हो, फिर भी अगर आप आवाज में अलग-अलग बता पाते हो तो वो क्वालिटी की वजह से बता पाते हो। और मैं आपको बताऊं, क्वालिटी जो है वो वेव फॉर्म पर डिपेंड करता है, वेव के नेचर पर डिपेंड करता है कि किस तरह का वेव वहां पर क्रिएट हो रहा है। तो यहां पर लिखा हुआ है देखो कि this depends on the shape of the wave और we can write wave form, ठीक है। तो ये जनरली जो साउंड इंजीनियर्स होते हैं, जो म्यूजिक डायरेक्टर्स होते हैं, वो लोग इनका ज्यादा यूज कर रहे होते हैं। फिलहाल आ जाइए कुछ क्वेश्चंस करते हैं जो कॉन्सेप्ट्स हम लोगों ने पढ़ रखे हैं उस पर बेस्ड है। Sonar we use, in sonar we use ultrasonic wave, infrasonic, radio wave या फिर ऑडिबल। तो सबको ही पता है भाई अल्ट्रासोनिक वेव्स का यूज हम लोग सोनार डिवाइस में करते हैं। When we change a feeble sound to a loud sound we increase. अगर हम किसी नॉर्मल साउंड को लाउड साउंड कर देते हैं तो हमने उसमें फ्रीक्वेंसी, एम्पलीट्यूड, वेलोसिटी, वेवलेंथ, तो बेटा हमने वेलोसिटी को, सॉरी एम्पलीट्यूड को हमने बढ़ा दिया, क्योंकि लाउडनेस का मतलब क्या है? एम्पलीट्यूड। लाउडनेस किस पर डिपेंडेंट है? एम्पलीट्यूड पर डिपेंडेंट होता है। Which kind of sound is produced in earthquake before the main shock wave begins? देखो अर्थक्वेक में मैंने बताया था इंफ्रासोनिक साउंड जो है वो क्रिएट होता है, ठीक है। तो करेक्ट ऑप्शन हमारा कौन सा हो गया? बी वाला ऑप्शन, यानी कि इंफ्रासाउंड यहां पर क्रिएट होगा। Before playing orchestra in a musical concert, the sitarist tries to adjust the tension and pluck the strings suitably. By doing so, he is adjusting. किसी भी ऑर्केस्ट्रा में अगर आप गए हो, किसी भी सिंगिंग बैंड में गए हो, म्यूजिकल बैंड में सुनने, अगर आप परफॉर्मेंस, लाइव परफॉर्मेंस देखने गए हो, तो वहां पर जो गिटारिस्ट होता है, सितारिस्ट होता है, काफी समय तक वो उसके वायर को और सब ट्यूनिंग को एडजस्ट कर रहे होते हैं, बोलते हैं ट्यूनिंग कर रहे हैं, ठीक है, एडजस्टमेंट कर रहे होते हैं। तो आखिर क्या कर रहे हैं वो? इंटेंसिटी ऑफ साउंड को मैच करा रहे हैं, एडजस्ट कर रहे हैं, एम्पलीट्यूड को कर रहे हैं, फ्रीक्वेंसी को कर रहे हैं या लाउडनेस को कर रहे हैं? तो मेरे प्यारे बच्चों वो फ्रीक्वेंसी को सेट कर रहे हैं कि हर एक इंस्ट्रूमेंट की फ्रीक्वेंसी सेम हो जाए, ठीक है। नेक्स्ट है note is a sound of. देखो इस तरह के दो टर्म होते हैं, एक नोट है और एक टोन है, ठीक है। नोट जो है, note is mixture of several frequencies, ये सीधा सीधा डेफिनेशन है बेटा। नोट जो है वो मिक्सचर होता है सेवरल फ्रीक्वेंसीज का, लेकिन अगर बात टोन की की जाएगी तो टोन जो है वो सिंगल फ्रीक्वेंसी के साउंड को कहते हैं। सिंगल फ्रीक्वेंसी है तो टोन है, ठीक है। मल्टीपल फ्रीक्वेंसीज मिक्सचर हो गया भाई साहब, खिचड़ी पक गई है, तो उसको हम लोग नोट कह देते हैं।
सो मेरे प्यारे बच्चों, आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद है कि आप सभी ने इस लेक्चर को शुरू से लेकर आखिरी तक अटेंड किया है। मैंने पूरी एनर्जी से पूरा का पूरा content with all important questions आपको कराने की कोशिश की है। I hope आप सभी प्यारे प्यारे बच्चों को ये पूरा नाइन्थ का सिलेबस जो मैंने आपको पढ़ाया है, बहुत अच्छे से पढ़ाया है, बहुत मन से पढ़ाया है, बहुत डिटेल में पढ़ाया है। I hope आप सभी प्यारे प्यारे बच्चों को हर एक चीज बहुत ही बिंदास तरीके से समझ में आ गई होगी। तो सभी लोग चैट बॉक्स में, है ना, लाइव चैट में नहीं, सभी लोग कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताइएगा कि ये लेक्चर आप सभी को कैसा लगा। मिलते हैं भाई साहब अपने किसी अगले सेशन में, है ना, किसी लाइव क्लासेस में। तब तक के लिए good bye, take care, love you all.